संकार सुवान जेशरी नंदन देज प्रताप महा जगवन से राम जैराम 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 स्री गुरु चर्ण सरोजरज निजमन मुकुर सुधारी बर्न उरग वर्विमल जसर जो दायक फल चारी बुद्धिन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बलबुधि इद्यादेहु मोही हरहु कलेश विकार जय हनुमान ज्यान गुन सागर जय कपी सति हुलो कव जागर रामदूत तुलित बलधामा अंजनि पूत्र पवन सुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बर्न विराज सुबेसा कानन कुंडल कुंचित केसा हाथ बजर और धजा विराजे कांधे मुझ जने उसाजे संकर सुबन के सरिनन्दन तेज प्रताप महाजग वंदन विद्यावान गुनियति चातुर राम काज करिबेको आतुर प्रभुचरित्र सुनिबेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुक्ष्मरूपधरिसियह दिखावा विकटरूपधरिलंक जरावा भीमरूपधरियसुर समारे रामचंद्र के काज समारे लायस जीवन लखन जियाए श्रीरगुवीरहरशि उरलाए रगुपति किन्ही बहुत बढ़ाई तुममम प्रीयभरत समभाई सहस्रवदन तुमरोजस गावे असकहि श्रीपति कंठल गावे सनकादिक ब्रह्मादि मुनीशा नारद सारद सहित अहीशा जमकु बेर दिगपाल जहाते कभी कोविद कई सके कहाते तुम उपकार सुग्रीवई किन्हा राम मिलाय राजपद दिन्हा तुम्हरो मंत्र विभीशन माना लंकेश्वर भरे सब जग जाना जुग सहस्र जोजन परभानू नीलियो ताहि मदुरफल जानू प्रभु मूद्री कामेली मुखमाही जल दिलांगी गय चर जनाही दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम्हरेते ते राम दुआरे तुम्हर रखवारे होतन आज्या बिनुपैसारे सब सुख लहे तुम्हारी शरना तुम्हर अक्षक काहू को दरना आपन तेज सम्हारो आपे तीनों लोक हाकते कापे भूत पिसाच निकट नहीं आवे महाबीर जब नाम सुनावे नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा संकट से हनुमान छुडावे मन क्रम बचन ध्यान जोलावे सब पर राम तपस वी राजा तिन के काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे चारों जुग परताप तुम्हारा हे परसिद जगत उजियारा सादु संत के तुम्ह रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अर्ष्ट सिधिनव निधि के दाता असबर दीन जान की माता राम रसायन तुम्हरे पासा सदार हो रगुपति के दासा तुम्हरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विसरावे अंत काल रघुबर पुर जाई जहां जनम हरिभक्त कहाई ओर देवता चितन धरई हनुमत से यसर्व सुख करई संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलबीरा जय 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 हनुमान गोसाई कृपा करों गुरुदेव किनाई जो सत बार पाठ कर कोई छूटए बंदि महा सुख होई जो यह पड़ अनुमान चालिशा ओय सिद्धि साखी गोरीशा तुलसी दास सदाहरी चेरा कीजे नाथ रिदय महडेरा पवन तनय संकत हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहिता रिदय बसं सुरभू पसियावत राम चंद्र प्रियहो राधावर कृष्ण चंद्र प्रियहो उमापति महादेव प्रियहो पवन सुतहनु मान प्रियहो बुलो भाई सबसंतन प्रियहो प्रियों आनो भद्रा क्रतवो यंतु विष्वतो दप्धासो अपरितास बुद्विदा देवानो यता सदमिद्वरुदे असन्न प्रायुओ रक्षितारो दिवे दिवे देवानाम भद्रा सुमते रूजुयतां देवानाम राती रविनो निवर्ततां देवानाम सक्यम उपसे दिमावयं देवानायु प्रतिरंतु जीवसे तान पूर्वया निविता भूमहेवयं पगं मित्रमधीदिं दक्षमस्रिदं अर्यमनं वरुनं सोमहस्विनां सरस्वतिनस्वगा मयस्करतं तन्नोवातो मयोभुवातु बेशजं तन्माता पूति वितत्विताद्यो तद्ग्रावान सोमसुतो मयोभुवस्त दस्विनां स्रुनुतं दिश्नायुवं तमीशानं जगतस्त सुषस्पतिं तियं जिन्वमवसे भूमहेवयं पूशानोयता वेदसामसद्रुदें रक्षिता पायुरदद्ध स्वस्ते स्वस्तिना इंद्रो वृतस्रवा स्वस्तिना पूशा विष्रवेदा स्वस्तिना स्थाक्षो अरिष्रनेवी स्वस्तिनो प्रुहस्पगेददातु पुषदस्वा मरुतं पुष्नी मातरं शुभं यावानो विदते शुजग्मय अग्नि जिग्वा, मना वस्वूरा चक्षसो, विश्वे नो देवा, अवसा घमन्मिय, पद्रम करने विश्वुयाम देवा, पद्रम पस्ये माक्ष विर्य जत्रा, श्लिरैरंगे श्टुष्टु वां सस्तनूरिः, व्यशेम देवाितं यदायू, शत मिन्नू शरदो हन् व्यत्रा नस्टक्रा जरसं तनुनाम उत्राशो यत्र वितनो भवंति मानो मध्यारी रिष्यता युनुगंतो यो शांति रंतरिक्षम शांति उत्रिवी शांति राप शांति रोषदय शांति वनस्पतय शांति विष्वे देवा शांति रम्म शांति सर्वं शांति शांति रेव शांति स्वा शांति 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 रेव शांति शांति रेवा शांति रेवा शांति रेवा शांति रेव इंड्रव देवाहि घूषन देवाहि देवाह उनमदा उनमिदा उनकुणमुदस्यते उनस्य उनमदायो पुर्नमेवा वसिष्यते ओम् शांति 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 रिखली ओम जैजिखे हराम, जडेजी और जे जेटलमने, बुट्मॉनि अजूड देश्टर कांड़ू अजूड नूजूड दिजूड देश्यूद्यूनिट्ट दिजूडर कांड़ अजूड दिखेश्यूनिव परिजूड वूद इस नूड़ इस प्रिश्वर्टता कि अच्छू प्रिश्ट प्रिट्यूल में प्रिच्ट वेह प्रिचेश अपरिए ठीच मेन प्रिच्ट तर चुट से इंप सेविग देखर गिए। जबासी इस दैप विए ट्रव में इस अर बाप्ट इस प्यूब इस पूसुबांटा इस डुटून यहों झाल रख बहुंब अजर्ग और लुदू अजूज एक बबबु नुट और बबुए अजू जुट अजू उल फॉल और बबुब्सु इतंको सुंदरकंगर जूब जूब पॉब वे यह दिट एस्टर एंटेध यह बबुट एक्षें बबुट एक उन्वंट एंड रंकिने to point out that if you are too small, the society will try to swallow and destroy you. If you have grown big and important, there would be attempts to drag you down and destroy you. Bapu mentioned five types of rulers as classified by Lavodzu. Bapu classified gurus on the same analogy. Gurus who are not burdensome, gurus who are merely worshipped, gurus who are loved, gurus who are fearsome, and gurus who are to be neglected. Manas prescribes that the orders given by mother or father, orders given by gurus and by your master, Prabhu, ought to be implemented without a second thought. But Bapu added a condition that such orders ought not to be improper. Orders which are rooted in attachment, mamata, and passions, vasana, and in ignorance, murdhita, such orders need not be obeyed. Said Bapu, God alone is our parents, our guru, our friend, as addressed by Jesus, by Ramakrishna Paramahams, by Akrura and Arjuna, by Sugriva and Lakshmana. Bapu pointed out that Ram, an ideal son, did not accept and declined to obey the orders of Dasharatha. If a guru prohibits you from attending Katha or any other spiritual discourse, such gurus are to be disobeyed. He was told that the gurus of a certain sect are preventing people from attending Ramakatha. They declare their own Swami to be the only and the real essence of all the incarnations. But they are converting their own satsanga into a kusanga. Bapu can have only pity for them because they lock up and imprison their own followers. Such temples are the abode of sickness, a sort of hospital, a mere madhouse. They merely collect funds and amass wealth, but they are afraid of the free flow of good ideas. Bapu quoted Rukaveda, which welcomes good thoughts from all the corners and all the quarters of the universe. All this, said Bapu, is not his ninda or criticism. It is only a diagnosis or nidana. He advised people to go anywhere to get good satsanga. And he was confident that if people are prohibited from coming, they will come in larger and larger numbers. and once they come, they will never live. Bapu's katha has only an entry point and there is never an exit door. His is an assembly, a mahafil of love and joy. Such gurus convert their followers into a mere herd of unthinking ships. and under the garb of religion, they grab everything and all the money only for themselves. Bapu quoted the example of Shukra Acharya to point out how such a guru becomes a one-eyed one. They are not the gurus. They are scams, kacharo, but truth cannot be kept out in a way forever. So said Bapu, there are five types of guru. A guru may be invisible, adrushya, and yet he can give you proper guidance. Manas itself is an adrushya guru. There can be a universal guru, trivuvana guru. Shiva has been described as a trivuvana guru. The second type of guru is Vishwa guru. The third one is guru. Bapu advised that all the doors and all the windows of our mind should be kept forever open. Some gurus deserve only puja, while people who love their guru is a sadguru. To worship is an easy ceremony, but to love is more difficult, because love demands all and everything in a total surrender. To love is to wipe yourself out completely and totally. One can learn satya from Rama, prem from Krishna, and Karuna from Shiva. Bapu returned to say that the trivuvana guru does everything for you without becoming a burden. Vishwa guru is worshipped and sadguru is love. People are afraid of dharma guru who make you bonded slaves, while the kuna guru is treated with contempt upeksa. Bapu is aware that this world is never very comfortable with the sadhakas. If you grow fast and good people will try to drag you down and destroy you. If you stay small and humble people will try to swallow you up and destroy you. Just as Sursa and Lankini did in case of Hanumana. But Hanumana is capable of dealing with them both. Hanuman gave a fist blow on the head of Lankini. Guru always gives such a blow to destroy the traditional prejudices stored in your intellect. There is nothing wrong with traditions, but traditions should be fluid, should be changing to adapt with time. As you grow up, change your measurements, change your apparels, and change your approaches. Traditions, if solidified, become mere prejudices, and guru destroys prejudices by hitting a fist blow on your head. Lankini, hit by Hanumana, vomited all the bad blood, and became virakta, free from attachment and prejudices. Satsanga, with Hanumana, destroys intellectual blocks, reduces your attachments, and wakes you up and active. Satsanga is not idleness. It does not lead to the conditions of mere torpor. In Manasa, Satsanga has been discussed and defined very often, but the best description of Satsanga is given by Lankini, who then blessed Hanumana and wished him success in his mission. Hanumana then searched for Sita everywhere, but found no one. He even visited the residence of Ravana, but he finally came to be Vishana, where Hanumana found a kindred soul, a bhaktta, a brata, a brother, a fellow devotee of Ravana. They discussed several issues at length, and finally, Vibhishana gave Hanuman advice on nine points to search for Sita, who is an embodiment of bhakti, shanti, and shakti. Bhakti needs faith, vishwasa, bhajana, and ramkṛta. Shanti can be achieved by freedom from fear, abhaya, freedom by renunciation and by non-violence ahinsa, while shakti needs steadfastness or sthiritad, silence, maun, and ramnaam. Vibhishana advised Hanumana to search for Sita, not in the mandirs, but outside. Hanuman turned to Ashokvana, and he had his first glimpse or darshana of Sita. Thank you, J.C.A.R.O. Thank you, and I and I could ask him to कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 कर दो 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 कर काम भीराम काम रान रान रांग धी काम भीराम काम भीराम राजी दे ले रम रगुवान ले रम ले रम आ आ रुप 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 करुणा करुणा करंख स्ट्री राद श्री राद श्री राद श्री एुखत divine है श्री राद भ्री राद। बहुत बहुत बहुतक strategies मनों जवं जवं मारुत तुम्यद वेगं जितें रियं बुद्धिमता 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 श्रप्पर श्रप्पर श्राम जंग में भगवान री से बाल कश्ट भगवान प्रिये सद्ग्रुद भगला प्रिये वो नमह आर्वती पतये आर्वती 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 जाल श्री राम जये राम जये राम श्री राम जये राम श्री राम जये राम जये राम जये राम जये राम श्री राम जये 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 राम स्री राम जये राम जये राम जये राम वे वोती शेख शेख आप आप भल्डोप श्री रम्जे रांजे रांजे रेग्ण, ये रांजे, घै रांजे, तै रांजे, जे रांजे-घै, हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है ते जर्ट वार्ट। गुरुचरन सरोचरज निजमन मुकुरसुदा बरनाम क्रभुबरे अभी माले चसुदा जुरुदायक फले चांग मंगल भावन मंगल भावन भावन मंगल भावन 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 मंगल भावन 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 मंगल भावन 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 मंगल भावन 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 मंगल भावन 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 आपा नाव दो सान्थ आप एक्रपा करो गुरू देवकी नाथ इक्रिपाइ जय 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 आनुमान कुछाई जय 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 मेले भुट मेले पत्त शाय이다 ुए । ॐ ुए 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 जै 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 आमान गुसान जै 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 शाब बूठा टाह अमान ग्रॉट भुम्ग लावाद तमंग अलेखा पुझ्यपाद गुष्वामी तुलसिदास जी महराज प्रियेव जाने तुलसित है प्रिये झालेखा प्रिये रुष्वान के प्रिये रेव्टास जीप्याद प्रिये रेष्वाद प्रिये रुष्वार् सामा सुंदराशा सामा सामा प्रभुभुजकारिकार समद्द से प्रभुभुजकारिकार प्रभुभुजकारिकार तब देथी मुद्री का मनोहर तब देथी मुद्री का मनोहर नाम नाम अन्तित अती संदे तब देथी मुद्री का मनोहर तब देथी मुद्री का मनोहर तब देथी मुद्री का मनोहर तब देथी तब देथी मुद्री का मनोहर तब देथी मुद्री का मनोहर करे कादस करे करे लगो पुझा आई करे समय दाम समेश उं करे समधर से गन आनु समय से नु ले वनु आनु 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 जे माराज प्रीये बाव आज की कथा के आरंभ में फिर एक बार पुझ्य स्वामी जी बापा अन्य सभी वडील बुझ्य गण आज श्रवी मेरे श्रोता भाई बहन इस नवदीव सही राम कथा के निमीत मात्री अजमान किरन भाई और आपका पुरा परिवार अपने अपने देश में अपने अपने घरों में सुविधान कुछ इसराम करता का दर्शन श्रवन करने वाले मेरे सभी श्रोता भाई बहनों को व्यास पीट से मेरा प्रणाम आज अशाड़ी बीज रथयात्रा का बड़ा पावन दिन मन ही मन जगनात पुरी की आत्रा कर ले अम्दाबाद में भी जगनात मंदीर से निकलने वाली निकल चुकी होगी पूरी होने में होगी रथयात्रा और गाउं गाउं जहां जहां रथयात्रा का उच्छो है रथयात्रा की बहुत बहुत बढ़ाए शुब कामना साथ साथ कहीं लोग कहते हैं आज इद है कहीं लोग कहते हैं कल है जब भी हो सब को पुरे संसार को इद मुबारक हो प्रसंग प्रवेश हो इस से पूर्व कल एक अगोशीत कार्यक्रम था मुझे भी पता नहीं था दो दिन पहले ही मुझे बताया गया था कि आप कहे तो रखे सरल और समर्थ गाई का कोशी की चक्रवर्दी निकल करीब दो घंटे अपना शास्त्री गायन बहुत विवक और मर्यादा के साथ पेश किया है सूर और स्वर आदमे को अधिक सुंदर बना देता है इतना ही नहीं स्टेज को भी सूर और स्वर विशेश सुशोभीत कर देता है बहुत अच्छा गाया मेरी वियास्पिट के और से बहुत बहुत शुब कामना खुश रहो बेटी खुश रहो इसके साथ साजिन्दे जो थे दो वाई एक आर्मनियम प्लेयर रहे तबला वादक और एक बहन जी जो तानपुरे में साथ करती थे आपके लिए भी मेरी प्रसर बता अगे बढ़े मानस सुंदर कांड लंकीने के साथ एक विशिष्ट प्रकार का सत्संग करके श्री हनुमान जी लंका में अल्डेडी प्रवेश कर चुके है और अपनी आँखों से वो लंक दर्शन कर रहे है समंदर के इतट पर शिखर पर चड़कर उसने स्थून रूप में लंका नगरी का दर्शन किया उसके बाद लंका नगरी जो लंकीनी बन करके खुद की चौकी कर रही थी लंकीनी के साथ भी बात्चित हुई फिर लंका में प्रवेश करते हैं और मंदीर मंदीर में प्रवेश करते हुए वो दशानन के मंदीर में हनुमान जी प्रवेश करते हैं और वहीं से हनुमान जी का रावन दर्शन शुरू हो जाता है यद्यपी बेजबें हनुमान की आँखों में जानकी का दर्शन बागी है लेकिन यहाँ पहली बार हनुमान जी के नेत्रों ने दशानन का दर्शन किया रावन भी दर्शन करने योग्य है यदि रावन दर्शनी यह न होता तो मेरे काग भुसंडी जैसे इच्छा मरन बुद्ध पुरूश उसको अवतार की संगिना नहीं देता कहे सी बहुरी रावन अवतार है बुसंडी का निवेदन है कि गरूड मैं अब आपको रावन का अवतार सुनाता हूँ दश्मुक होना की दश्रत होना हमारे आथ में है दो पात्र मानस के बड़े रहस्च मैं है दौनों में दस का अंक सामानी है दस मुक रावन दस रत अवदनरेश और ये संसार में बाप किसी का मूल खराब नहीं है परिस्थिती देशकार अपनी प्रकुरूती और अपनी प्रवृत्ती ये पांच कोई ऐसी रस्यां है जो आदमी को खींच करके कभी दश्मुख बना देती है कभी दशरत बना देती है एक्तो परिस्थित इन पांच को इस पंचक को व्यक्ती के दश्मुख और दश्रत होने की भूमी का मानी गई है पकि मूल में चाहे दश्रत हो चाहे दश्मुख हो मूल में सब के सत्व पड़ा है रावन का मूल है सत्य केतु राजा उसका बेटा प्रताब भन पूरा कूल रामायन में पढ़ लीजी आप इससे बढ़िया कूल किसका हो सकता है मिस्व वमीदित एक कई कई देशू सत्य कई तुताह बसाई नरेशू रावन की रावन कूल रावन नो जे आंबो उसे आंबो इसकी जड़े एक बहुत पावन कूल में है प्रताब भन बहुत अच्छा राजा है मानस में बहुत अच्छा है लेकिन देश, काल, परिस्थिती, प्रवुर्टी और प्रकृुर्टी के कारण दूसरे जनम में वो दश्मुख बन जाता है इदर दश्रफ का जड़, दश्रफ का मूल कितना पवित्र मनू जिसका मूल है इदर दिरे दिरे आदमी ऐसे इसे इनसान बन गया, मानो बन गया यह उत्करानती वाद है लेकिन यह पाश्चात विचार है, बैज्ञानिक विचार है उसकी अन देखिन न करें फिर भी हमारी मूल परमपरा को भी अन देखिन न करें मनुष मनू की संतान है मनुष मनू की संतान प्रमान मानस यह पूरी नर्ष रुष्टी मनू से शुरू हुई है मनू पर से ही संस्कृत वांग में कहता है मनूष शब्द बना है मनूज शब्द बना मनूज का अर्थ है मनू से जनम लेने वाला जैसे जलज जल से जनम लेने वाला कमल नीरज नीर से जनम लेने वाला कमल करज हाथ से जनम करज कहते हैं उंगलियों को करज कहते हैं करज हाथ से जनमी है मनोज मन से जनम लेने वाला कामदेव उरोज आदमी का वक्ष मनुझ जिसको हम कहते हैं मनुझ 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 का मतलब है जो मनुझ से जन्मा है शास्तर प्रमान देता है बागेश श्रीकित स्वयं भूमान आरूशाते रूपा स्वयं भूमानु आरूपा अब कोई भूस्वामी जी को यह भी पूछे कि मनुझ से मनुझ हुआ तो मनुझ किस से हुआ अल्रेडी पहले जवाब दे देते हैं हमारा तर्क तो कहेगा और तर्क की छूट होनी चाहिए जिस धर्म ने विचार और तर्क करने पर पतिबंद लगा दिया उस धर्म ने खुद की हत्या किया यह धर्म आत्म हत्यारा हो गया रहे जो तर्क करने की मना कर दे रहे तर्क एक शास्त्र है और जिसको शास्त्र का दरज्जा मिलता है उसको आधर देना चाहिए जैसे आप संख्य को आधर देते हैं क्योंकि संख्य शास्त्र है आप न्याई को आधर देते हैं क्योंकि न्याई शास्त्र है आप योग को आधर देते हैं क्योंकि योग शास्त्र है तो तरक शास्त्र है पुरा लोजिक जो है लेकिन इतनी समझ के साथ आगे बढ़ना चाहिए कि तरक सब कुछ नहीं है हमारे रमन बापा पाठक गुजरात के रिष्टनालिजम के पिता महमाने जाते अब तो नहीं रहे उसने तो एक कॉलम शुरू की थी समझ की साधना ये रामपुरा रामचरिक मान समझ से प्यदा हुआ है अब मुणियाद में तो जाईए साध का जन्म समझ से भवानी ने समझ से किया रामकथा प्रगट हुई गरूरी ने समझ से किया रामकथा प्रगट हुई भरगद जी ने समझ से किया नाथ एक समझ से बढ़ मूरे रामकथा शुरू ही तुलसी ने बार बार गुरू से सुनी मन में उतरी नहीं उतरी नहीं दिया हमें बोलते बंद कर दिया है साथ हमें यस मैन बना दिया है कि गाउं में जो सवराष्ट के गाउं में रहे हैं सब को पता है कि बागवत कथा होती थी राम कथा होती थी तो एक वाडियंस जो बैठता था वो हर इसका मतलब आप जो कह रहे हो बराबर रहे है किस्ट पी पर बोले इंची जरूड न ही कि व्यास्पिट पर बेठा हुआ उत्यांद पंच पराजन होना चाहिए six चुप्र ऑस्प पहले यह ग्रंथ पराइन होना चाहिए दूसरा ये सत्य परायर होना चाहिए मैं तो यहां से कोई भी निवे बन फटकार दूआफ की स्रद्धा है आप मान लोगे कि बाप उन्हें बोल दिया है लेकिन अपराद मैं कर रहा हूँ आप तो मानी लेंगे मुझे प्रकाई आप यकीन है कि बाप उन्हें बोल दिया बात खता और मैं कुछ भी कह दो आप मान लेंगे कौन जिम्मेवार तो वक्ता पंज परायर होना चाहिए एक तो गरंथ परायर हो दूसरा सत्य परायर हो तीसरा ये प्रेम परायर हो ये बाते प्रेम से कहे द्वेश से न करे तुम ऐसे हो तुम ऐसे हो राख द्वेश के कारण बाते न की जाए प्रेम से की जाए प्रेम परायर होना चाहिए और वक्ता परमार्थ परायर होना चाहिए उसका हेतू परमार्थ का होना चाहिए विद्या वेचे ना मानस में लिखा जो वेद को वेचता है उसकी दुरगती होती है बेचागी बेद बेचागी बेद बेचागी बेद दर्म दुई लेदी बेचागी बेद दर्म दुई लेदी पिस्मन पराईद पाप कही दे पिस्मन जो वेद को वेचता है विद्या को वेचता है धर्म को दुई लेता है धर्म का शोशन करता है और चुगली खोर व्यक्ती के पीछे जो दूसरे के पाप का गायन करता है धरत पशिष्ट जी कहते हैं अधर्मी मरे तो शोख करना चाहिए तेरा बाप मरा उसके पीछे शोख नहीं करना चाहिए उसने वेद वेचा नहीं था यह वेद विदीत था उसने कभी धर्म का सोशन नहीं किया तो तुमारे पिता ने तेरे पिता धर्म दुरंदर रहे गुननी धी ज्यानी आहिदय भगती मती सारंग पाणी अवधपुरी वेद वेचा नहीं वेद उसकी सराहना करते है धर्म दुरंदर है धर्म का सोशन नहीं किया और किसी की चुगली नहीं किया किसी के पाप नहीं गाए कारण रिदय भगती मती सारंग पाणी रिदय में सारंग पाणी को बिठाया दशरत जी ने किसी पूछा दशरत से कि आपने रिदय में सारंग पाणी को सारंग तो धनुष का नाम है सारंग पाणी राम है उसको आपने रिदय में बिठाया है और सारंग पानी की आप भक्ति करते हैं क्यों आप तो वसिष्ट के शिष्षे निराकार को भी आप समझ सकते तो रदई में तो इश्वर के रूप में इश्वर को बिठाना चाहिए दश्रत ने कहा रदई में इश्वर के रूप में रखू तो व कुछ करता हुं मैँ चुगरी करूं तो भी मुझे रोकता ने मैं निंदा करूं तो भी रोकता ने साक्षी बनके इसलिए आप सारंग बानी रखता हूं कि मुझे कहें बाण चड़ा कर बेटां खबरदार किसी किनिनदा कीतो तो बाप वक्ता पोथी परायन होना चाहिए गंध परायन होना चाहिए परमार्थ परायन मेरे पास मेरे कथा जगत के कई मेरे से कई उम्र में ज्ञान में सब प्रकार से हुचे एक कथा जगत के एक महापुरुष ने मुझे कहा कि भापू मैं कथा का पैसा लेना बंद कर दूँ वाशिंग्टन में मुझे पुछा गया था बहुत समय पहले एक बार वाशिंग्टन में हमारे चंदरकान भाई और उसकी कमीटी ने एक मंदीर की निव डलवानी थी बरसे गुजर साले गुजर गई तब मुझे पूछा य पैसे लेने बंद नहीं करो वित्त खराब नहीं है वृत्ति खराब है वित्त यह मेरे जोस्त विद्या के साहित्य के जितने जितने और कभी हैं शायर हैं गायक है वो वो पैसा नहीं लेकर मुझे पैसा लेना बंद करो मैं बहुत दिल सके तक बंद मत करना तुमारी वृत नहीं है फृट्टी खराब है ठीड़ूर्टी भृट्टी के रूप में जब Bद्या वेची जाए तब गातब और आप कोई program करें आप को कथा गये और कोई अपको दक्षीना के रूप में दे तो प्रश्न है वृत्तिका तो बेज ही बेज किसी भी छेटर के लोगों को कहें मेरे पासा आते हैं बहुत आदर के साथ मुझे पूचते हैं इतने प्रोग्राम के बाद हमारी इच्छा है कि मैंने के नहीं भीया, क्यों? ये तुम्हारी तुम्हारे शीर संकल्प में पगयल आगो, पर नहीं, शुका हुआ, वाई? तुम्हारे शार्थक देते हो, वो तो थोड़ा सा अर्थ देते हैं, सार्थक के सामने अर्थ की कोई किम्मन, वाउशो ने कहा था, शुविद्वार, वाउशो को जब पूछा गया, कि ये देश पागल है, ये देश मूड है, वह ले किस रूप में? कि हमने देखा हैं कि बनारस की गंगा में, या तो गंगा सागर की कलकते की गंगा में, लोग नौका में बैटते हैं, और गंगा जी में पैसे फेंचते हैं, पैसे डालते हैं, ये बैकार, ये मूट धर्मिकता है, गंगा जी में पैसे डालने से बहतर तो है, कि कोई गरीग को दे देते तरक तो ठीक है इस भूखे को दे देते अच्छा लिटा है लेकिन ओशों ने बड़ा प्यारा जवात दिया यह बारती कर सकता है कि गंगा को देखकर लोग पैसे फैंकते इसका मतलब यह है कि गंगा तेरे पांस जो है इसके सामने मेरे पैसों का कोई बुल्य नहीं वित्खराब नहीं है वित्खराब होड़ा तो मेरे देश के रुशी परंपरा चतूर पुर्शार्थ में अर्थको जगह नहीं देते मैं लाग पैसों कित्पा करू तो यह कथा था है कथा हो सकती है एक किरन भाई को कितना खर्चा हुआ हो जाने लेकिन बीना पैसा हो सकता है जो बेद को बेचता है रावण ने कैसे वेदवादियों को निकाल दिया था जो लंका में रावण ने उसको सौने के घर दिये थे और सौने के घर में बैट कर वेद का पाराइन करने वाले भी ये जमान मिल जाई तो कहते थे थोड़ा दो तो रावण ने कहा निकलो मेरे देश तो बागो सौने का घर दिया फिर भी तुम वेद वेच रहो तेही बहूं भी धितरा सही देश निका सही जो कह बेद पुराना रावण ने वेदों को में निकाला वेदिया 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 बहुत गजब कर सही वेद तो वेद है साम पर मेरी गुजराती ऐसे एक इंडी भाशी भी जान लेते हैं समझ लेते है तो कल शुवित पर आपने कोई गुजराती टुकड़ा दिया तो कोशिकिन का मैं समझ जाती हूं इसा का कोशिकिन तो गाओं में हमने देखा है बजपन में कि कोई गौर लेने जाए तो पहले तो डिबी में गुड़ा आता था तो वेपारी दे तो पहले खरीदने वाला गौर थोड़ा लेता था हाथ में दे फिर ऐसे ऐसे गिसता है कि करकरा है कि चिकना है कि क्या है तो यह हमने देखा ह फिर क्या कहता है पांच मिनिट गोड को धिस करके कहता है चिकना बहुत है तो वेफ़री क्या कहता है था नहीं तुने कर दिया है वेद चिकने नहीं है वेदियाओं ने चिकना कर दिया है वेद तो है गोड संपधा और वेद से भी उपनिशत में जाओ तब तो आखिरी इससे ज्यादा चिंतन विश्व में कहीं दिखता नहीं और लोग पूरा का पूरा गरंथ पढ़ते नहीं हो तू तो इस चारों और से सत्य को देखते नहीं इसलिए आज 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 ये एक व्यक्ति ने मुझे पूछा है एक लिए भापू बैनों को मुक्ति नहीं मिलती किसम सफन्थ दूमने कितने को बाँदे दो सोगो तुमने कितने को बाँदे है ओसो तुम ने कितने को बाँदे है और दो मित अब कि अब ऑबत nasa utilizz a of शटरीख शुड्रे चांडाव भी यांती पर गजराग्टों Ust Abram गीताकार क्रिष्ण कहते परमगति का अधिकार है न अपढ़े लोग कहते स्थिश्ट को अधिकार ने कोई अधिकार ने ये कोई डाल डिया वेःभ ने ंई बहीद नहीं को महरे पास संथि य हुप अमेर plaisir का सिधी बात है तो शास्त्र कहने को practical को चाहिए वो सही बात बताए सत्य परायन होना चाहिए पोथी परायन मैं तो जो भी बोल दूँ आप आप मान लेंगे सिधी सी बात है गप्पु मार दू लगिन बापनो शब्द जाए गप्पु तो भी आप मान लेंगे क्योंकि आपकी आस्ता है हरे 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 जो भी कहो हरे हरे नहीं संशए से शास्त्र पैदा हुआ है प्रश्नों से उपनिशद का जनम होगा है तो तर्क जरूरी है लेकिन तर्क सब कुछ नहीं है सोचने में जिनकी बिज्जाती है मैं एमिल कांट के आप किसका नाम में भुल गया हूँ स्वारी एक विदेशी चिन तक उसको शादी करनी थी फिर शादी के पक्षमें विरुद में तर्क करता है शादी करूँ तो यह हो न करूँ तो यह हो यह हो यह हो इसमें 40 साल बिका दे फिर उसको हुआ कि अब तो कर दे 40 साल पूरा हनवान 40 सा कर लिया पिर हनवान 40 सा कर रहे उसकी शादी तो हो कि नो प्रशन है कोई कि यह आदमी ही ब्रहमचारी है फिर किसी को देखे तो यह मेरे समान पढ़ी लिखी होगी कि नहीं इसका खांदान कैसा होगा यह थोड़ी सावरी है, यह थोड़ी गोरी है थोड़ी नापी है, थोड़ी मोटी है और 20 साल निकाल दे कि बलतर को में फिर होगा कि पसंदगी में बहुत देर कर दे सोचा कि जो पहली बार पसंद आई थी वहाँ जाओ उसके बाप ने तो कहा था कि दोले धर में देदो हमारे काथिया हुआ दोले धर में देदी ले इन्वारते हम तेक धर्म कालो पर नहो वो जुई धर्म क्या कालो यह हो जो नहीं तो दोले धर में शुकाम करो यह कालो धर्म यह बेच यह बेच बिद्ध्या बेज लाओ ये काड़ो धर फिर उसने ठान लिया इस बुद्धिमानने के अब तो वो है उसके पास गई जिस महिला से इतनी साल पहले उसने बात की थी उसके दार गई तो वो बेहन मिली कुछ पूछे इससे पहले उसने कहा कि अब मैंने बहुत सोच लिया है बहुत अपका निरने कर लिया है कि हम शादी करें तो उस बेहन ने अपने दो बच्चों को बलाए बेटाओ मामा को प्रणाम करो मामा के पैर छुओ तरक सब कुछ नहीं है बगी तरक शास्त्र है जरूरी है मेरा पूरा मान संशय से प्रगट हुआ है इसलिए रमण बापा एक कॉलम लिखते थे संशय नी साधना मुझे अच्छा लगता इसी कॉलम में कभी उसने लिखा था कि कथा शाचालेयों के लिए होनी चाहिए और इसी सुत्र को मैंने पकड़ करके रमण बापा के गाउं में ही शौचालेय के लिए कथा की है प्रश्ण पूछने का एक तरीका जरूर है किसी के सामने आप प्रश्ण रखो तो एक विधी है हमारी शाध प्रणी पाते न विनई से प्रणाम करते हुई आदर करते हुई फिर पूछो संशय को आपके मन में प्रश्ण उठे तो करना ही चाहिए जरूरी है इसलिए उसको शास्त्र का दरज्जा दिया है तो वक्ता पोथी परायन होना चाहिए प्रेम परायन होना चाहिए सत्य परायन होना चाहिए परमार्थ परायन होना चाहिए बहुत जरूरी अपने गुरू का पराइन होना चाहिए अपने गुरू को न भूले तो विद्धिया ऐसी हैं कि उसके बगले में लोग क्या दे सकते मेरी तो कहीं लोग मुझे कहते हैं कि हम छोड़ दे तुम्हें मैं बहुत मना करता हूँ कि नहीं ये वृत्ति को मैं सलाम करता हूँ छोड़ने की जरूरत नहीं है क्या जरूरत है हर बात में किसी के पीछे चल देने की जरूरत नहीं है और यत्वा तो पीछे चलना चाहे तो जिसके पीछे चलते हो उस जो कहे वो मानूँ अज एक एक श्रोता ने मुझे अपनी पीडा ली किया मैं जानता हूं कि मेरे ख्लावर है थोड़े पीडी तोते होंगे मैं समझता हूं हका हका मार मार धन तुँ कोटे रे एक आया मां एबेली खड़ा अपने आपने जाब लेखा हूं यादी धड़ा पुपाथे जी और वुथ हूं ने ताम बैतना हूं किता हम रावंड लेवा पड़े आम आम करिम पजी उवथ हूं उटे रे एक आया एबेली खड़ा आने काड़े चापी रे सुरंगो एमा काड़े चापी रे सुरंगो खांगारे थयाए कोठा काड़े आने अवे डूकी ग्या उधमा दिन अंगो दूक्या उधमा आने को गुटे रे एक आयाना बेली खड़ा गुटे रे एक आयाना बेली खड़ा माते रे उतार हो है माते रे उतार हो है गार्ट मेरी महांगी महांगा आने तेदी का माला आज़ा चोगान आज़ा गार्ट माश्तर ना आज़ा तेदी के में एक आपाना आज़ा चोगान आज़ा आजि नी ओरेता थिसके, जाटे नी ओरेता थिली, तुर्दिटे नादा वे जिली, तो रीड़ेता थिली टुट झांवा, वेदा नादा थिली, ये बेली खर भड़ बापु जैसे आरहाँ दर्मनों प्रचार करने वाले गुजराती में में हिंदी कर रहा हूं दर्मका प्रचार करने वाले सुन्दर बन-बन करके बिलग बिलग शास्त्रों की कथा कहते हैं आप छूट देते हैं इसलिए हम सब की कथा में जाते हैं लेकिन सुनते हैं तो आपकी ही बाते करते हैं लेकिन आपका नाम तक नहीं लेते हैं क्योंकि हमने तो आपकी कितनी सालों से कथाएं सुनी है आपके समान सब कुछ रखते हैं बहुत सी लगाम है, जरा सार सारा थोड़ा बुदुहम जो आपकी वो सब होती है, छुड़ो और हम आपके जो फ्लावर से हैं, हमको बड़ा कष्ट होता है मेरे फ्लावर सो तो कष्ट मत करो, खुश्बू फैलाओ जो करें, इसमें अपने को जाने की क्या जरूरत है रासना आये तो प्रणाम करके निकल जाओ, बाकी इसमें आलोचना में मत जाओ ये दुनिया है साथ, ये जगत है करें जिसको जो मैं औशो के कोई सुत्र बोलू तो औशो का नाम लेता हूँ मैं एक मेरे छोटे से, छोटा कलग कर एक गाओं वाला मेरे पांस कोई छंद सुना जाए तो उसकी बात मुझे अच्छी लगे तो मैं उसका नाम लेकर सुनाता हूँ मैं कभी प्रग्याचोरी नहीं करता और कोई अभी पुरा का पुरा किसी का लेकर बोल दे और न बोले तो ये उनका गराना बता रहे ये हमारा एड्रेस इसमें हमें पिडा मेरे फ्लावर्स को तो खिलना है, खुलना है खुश्मू देनी है, मुर्जा, ऐसे ऐसे दुसरों के एक दुसरों के तुलना में जाओगे तो तुम मुर्जा रहे छोड़ो बैकार की बाते कहीं बीतन जाए रहना छोड़ो न यार तुम समझ लेके हो काफी है कि तुम परख गए कि एसा गोड़ इतना काफी है इतना बस है बोड लीगा है, उसकी पिडा लेके यह पिडिक में हो, इसलिए मैं इस टॉपिक को ले रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई ले ना देना नहीं वहां तक तो ठीक है बापू, लेकिन कहते हैं हमने सुना है कि बापू भी हमको सुनने आते हैं और हमको सुन-सुन करके फिर बोलते हैं अरे बच्चे तब तब जरा, ओठीक है लेकिन इन में भी तुम क्यों पुरीत हो कहीं लोग मुझे कहते हैं मैं तुमारी बात जरूर को लेकिन तुमारा नाम लेकर को बाकी तो मैं मेरे दादा की बात करता हूँ मेरे पांस मेरे गुरू का खजाना है यह जड़ा ठीक है लेकिन वो भी उसकी उसकी जो मान सिखता है वाज यह वो दू हम आमद गणू से हम जाए आल इंग वन है इसमें आल इंग वन है आ निलेश फाड़ित ना कहते पड़ी कदर भूली जाए तो हूँ जाने आदर साथे तमारी मानसिक तामाति काढ़ी नाखवा मैंटे निलेश इकड़े अचो अचो आज कच्छनो आज कच्छनो दीवस अचो डाब वहत है आज उसकी जमना आत्मा ना ले वाज बेटा यह उनका बाब बाबगिस यह उह क्योंकि ऐसी टूलना करने में इसा सोचने में अपना समय बिगड़ जाता है बाप अपना रस चला जाता है इसमें क्यों जाएं तुम समझ लो बस इतनी में अपेक्षा जरूर रखो कि कम सो कम तुम्हें यह पता लगे कि कौन क्या है यह आवश्यक इससे ज्यादा कुछ नहीं जहां भी कुछ अच्छा मुझे मेरे पास एक मने अंग्रेजी आवड़नी ने पर मने एक वाक्या मढ़ी उते हूं तमने को वी नीड मेरी ट्रोक्सी नाथ मिडियो कृटी हमको असाधारण चाहिए साधारण नहीं इबले इंग्लीश में हो लेकिन है चांदग्य उतनिशत का वाक्या नाल्पे सुखम अस्ती नाल्पे सुखम अस्ती रुषी कहता है हमने अल्प में आनंद नहीं आता हमें पूरा चाहिए हमें असाधारण चाहिए बराबर से ना बैए वी नीड मेरिट्रोक्षी ब्रवे रभे रभे मेरिट्रोक्षी ना बापा मेरिट्रोक्षी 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 हमें पूरा चाहिए कभीर कहते हैं कह कभीर मैं पूरा पायर मेरे गोस्वामी जी बहर भी जाकी कृपा लवले स्थे है जाकी कृपा लवले स्थे है जाकी किरमा लवले जिने मति मंध उलसी प्वास। पायो पराम विश्राम राम पायो पराम। कि नाने समाने प्रभु नाही कभो नाही कभो नाही पूरा चाहिए साधारण नहीं असाधारण चाहिए सुन सुत सद्गुन सकल तव हिदय बस हुँ हनु मन्त चानकी कहती है पूरा का पूरा दिल एक बच्चे की मामिंद अड़ा बैठा है या तो उसको सब कुछ चाहिए या कुछ भी नहीं आप चाहे तो मेरे हाथों की तलाशी ले ले मेरे हाथों में लकीरों के सिवा कुछ भी नहीं सब चाहिए मेरी टॉक्से अब एक तो मने आवड़े सिदा सादा यंगरी जिना आवा अगरास पहली इमने गमी में पूरा चाहिए अधुरा नहीं बाप इधरों दिर की बातों में मत जाना प्रसंटा से रस्पियों और अपने पाँ से रसी कठा हो जाए तो लुटाओ के बिल पहचान लो कि कौन कहां है बस इस से ज़्यादा हमाई कोई ले न देना लिए पहचान न काभी और इतने बरत इतना पियो खुब पियो तुम्हे भी ऐसा हो कि मैं भी दूसरों को ये रस्पिलाओं मैं भी दूसरों को ये बाते डीप शिखा हो जाए डीप डिक्षा हो जाए एक दूसरे को बताओं ये बात ये बात ये बात हमारे दिहातों में किसी माता के सीने में बहुत दूद बर जाता था अपने बच्चों को पिलाने के बाद भी माँ की चाती में बहुत दूद रहता था तब दिहाती स्त्री गर-गर जाती थी कि तुम्हारे बच्चे दूद के भूखे हो तो लाओ मुझे दीजिये मैं दूद पिलाओं मैं दूद पिलाओं मुझे देव शंकल महता यहाद आते उसकी सोनल उसकी नवल कथा का एक पात्रा जो जो दूद पिलाओं यह भारत गजब देश है साब यह दूद ना परब्थाए भारत गजब देश है यह यह कोडिया ना परब्थाए रक पीतना रोग यह ना परब्थाए पाणी ना परब्थाए सास ना परब्थाए गिनान ना परब्थाए प्यासे हो तो आओ प्यासे हो तो आओ बुद्ध सब कुछ छोड़ कर निकले लेकिन भर गए तो खाली करने के लिए सब के पास गए बिक्षा के बाहने इधर के बाहने लुटाने गए मेरे भाई बेह इन बातों में मत पढ़ना मेरी बाते सुनते हो तो छोड़ो उसको आपको पिड़ा भी नहीं होनी चाहिए दुनिया एक करती रहती है इसमें क्या ले लगे अब जानो काफी है अब आप जानते हैं में नहीं जानता होंगा बापू जो ठहरा में तो जानता ही होंगा कि कौन काहा है बहु जानू इसारू निसा है छोड़ो छोड़ो बैकार की बाते कहीं बेत न जाए तो मेरे भाई बैन वक्ता चाहिए पोथी परायन प्रेम परायन परमार्थ परायन उसका जो मिश्यम है दुनिया दे कच्रा देती है दुनिया क्योंकि आप ने इतना दिया है जगत को उसके बदले में कौन क्या देता है क्या देता है एक कौशी की नगाया उसको क्या दे सकते है कितना दो क्या दो पागे श्रीक तो संसरी करने की छूट है तर्क जरूरी है तर्क का स्वाधत है तो मनू से मनू जुआ लेकिन मनू कैसे हुआ ये तर्क आपको करना चाहिए और आप यदि न करें तो मेरा मनू एड़ांस में बता रहा है कि तुम्हें प्रस्न करने की जरूरत नहीं मनू से मनू जुआ जल से जल जुआ तो जल कहां से हुआ तो जल बादल से हुआ बादल से हुआ तो बादल कहां से हुआ बादल भाप से बने भाप से बने तो बाप कहां से हुई प्रचंड किरनों के कारण समंदर के सतह पर ये पानी पर गर्मी आई पर थीर बाप बनी तो समंदर के कारण इस पानी के पाप के कारण तो समंदर कहां से बना बहुत नदिया उनमें एक दोर दोर तर गई तो समंदर बना नदिया कहां से बनी तो प्रुभवी से बने, प्रुथ्वी कहां से बनी, मेरे हरिवसे बनी इस टो चट्र छलता ही रेता है, प्रुथ्वी गोल है प्रुथ्वी जडएग जग दिश भाय वह दिश दो करितिने लीकरे कि एक वाईक सोसाइटी में पानी, मित्र गयो मित्र ने गरे बरहा है, तो के, एए मित्र तो मित्र की मोलें बाद करते हैं, कभई पर आद्धिकर, एए मित्र, पानी कहा है, तो मित्र ने कहा है, मत्की में, गडे में, तो गड़ा कहा है, तो गड़ा कहा है, तो गड़ा कहा है गर में गर कहा है विवेकानंद हाउसिंग सोसाइटी में विवेकानंद हाउसिंग सोसाइटी कहा है भरूच में भरूच कहा है गुजरात में गुजरात कहा है हिंदुस्तान में हिंदुस्तान कहा है एश्या में एश्या कहा है प्रिथ्वी तर आप आप बद्वत गीता पड़ते हैं अर्जुन ने कितने प्रस्म किया है प्रस्म ही किये जा रहा है आदमी यह तो साथ सोष लोग के बाद बोला करिश्य वचनन तबब कि पूछता गया पूछता गया पूछता गया तो पूछना चाहिए मैंने तो बोल दिया कि मनुझ से जन्म लेता है उसका नाम मनुझ है हम सबका पिता मनुझ मनुझ है लेकिन मनुझ कहां से पैदा हुआ यह एक बच्चे का प्रस्म एक मिनिट है एक मिनिट बागे श्री को रोग दो बाले श्री को आने दो बच्चे का सवाल है हाँ बापु जैजियाराम मारो पाँच वर्षनो पाउत्र रोटन रोटन के रोहन? रोटन लेकिए जेन्व बाले को यहन महा बाब बोले को आन तो नाम लेकिए जयामा? रोहन रोहन अच्छी ज्यारो उर्णेका में उक्षू कुछे। तेरे लिए में अब मारा नाग जाया। मैं खाव कुछ शुखे। आप आइटी जोयदे लिए। झयो जा गुजराटी गर्मा थुलक शिखो, थुडुक बनो, थुरुक वाच्चित करो तो मारो बाबो पांच वरस्नों छे जे नाम होई ये मने पूछे जे God made us फरमात्मा ये आपने बनाया बराबर जे God made us but who made God God रखरो जे आप समझावप मदद करो समझाव बाप बद करो है वह रोहन बराबल कि पाचू हवे बराबलिए रोहन नानमान चालीरावडेश तेमज रामान था पात्रों रुलक रिख वर्ख ये वोग पात्रों लेकिन अनमान 6 पह वोग प्रिय जे गम जे बिटा रोहान बच्चो गौड मेड अस वी बेड गौड हमने परमात्मा को बनाया है निराकार को हमने आकार दे दिया है अभिराम को हमने राम बना दिया है व्यापक को हमने व्यक्ति बना दिया है जगप के बाप को हमने बेटा बना दिया है बंदू बना दिया है परमात्मा हमने बनाया है परमात्मा हमारी ज़ाद है ए न भून छो सुन ए न भून ये अस्तित बना खुदा तू तो हशे के कहम लेकिन हूँ जरूर छो शो शोनिया ये न भूल ओ अस्कीत वना खुड़ा तू तो हशे के कैम हूं तो जरूर जो मैंने तुझे बनाया किसने मुर्तियां बनाई हमने किसने रूप दिये ठाकुर को हमने किसने पूजा हमने पथर से किसने मुर्ति गड़ी हमने किसने प्रतिष्टा करें हमने और ये हमारा सर्जन है इसलिए हमको अच्छा लगता है मानस की चोपाई है अपनी कवीता किसको अच्छी नहीं लगती सरस होई अथवा अपिफीका अपना सर्जन सबको प्री लगता है इश्वर हमारा बनाया हुआ है हनुमान का ये रूप किसने बनाया मुरा रिबापू ने बनाया ये मेरा हुआ हनुमान तो आक्रमत था गड़ा लेकर मार डालू काप डालू तोड़ डालू बद्ध के रूप में हनुमान ने बिठा दिया बेना बापा हमारे संस्कृत में ऐसा है कि युद्ध की भाषा युद्ध रमनी है युद्ध को रमनी हिंदुस्तान का है अहिंसागा दी देश करना का मुलक लेकिन मुझे लगता है कि हर बुद्ध युद्ध किसी बुद्ध को प्रगट करता है इसलिए युद्ध रमनी हो कलिंग का युद्ध बेखो कई बुद्धों को प्रगट कर दे रामायन का युद्ध बेखो रावन को बुद्ध बना गए पहनी बार इस देश से बुद्ध दर्म लंका क्यों गया क्योंकि एक बहुत बड़े पहले हुआ था बहुत रावन को बुद्ध बना गए कंस को क्यों मारा ये युद्ध हुआ मुकाबाजी हुई मल युद्ध हुआ कंस को प्रभु ने मारा कंस के निविदम तो कभी पड़ो कंस कृष्ण को मुस्कुराता हुआ कहता है कि एक बात योगेश्वर सुन ले कि कंस विज़ई भी पचा सकता है पराज़ई भी पचा सकता है ये बुद्धत्व है निंदा पचाना बुद्धत्व है हार पचाना बुद्धत्व है उपेक्षा पचाना बुद्धत्व है तो बात परमात्मा को हमने बनाया है हमारा सर्जन है ये हुमारा कहा करता है सुनी बचन सुजाना रूदन खाना तोई बालक सूरे भू तो बाप प्रश्न होना चाहिए किसी के मन में प्रश्ट उठे कि मनु से मनुज हुआ है तो मनु कैसे हुआ इसका एडवांस में जवाब तुल्सी इस पंक्ति में आरंभ में उसी शब्द का प्रियुक करके बागेश्रीक स्वायं भूमनु मनु स्वायं भूमनु हमारे प्रश्णर रहे नहीं इसलिए तुलसी ने कहा मनु स्वयंभू है इसको किसी में पैदा नहीं किया और फिर करम दो ही है स्वयंभू मानु आरू सतरूपा अब जिनते भे नरे स्रूष्टियंपा जिनते भे नरे स्रूष्टियंपा तो हमारे आदी मा का पिता मनु स्वयंभू का इभारती बर्शन है उनका अन उनको अन डेखान किया जाए कैसे थे मनु स्वयंभू का दंपति धर्म दंपति धर्म आचरन नीका दंपति धर्म आचरन नीका अजहु गाव श्रूति जीनके लीका अजहु गाव श्रूति जीनके लीका स्वयंभू मनु स्वयंभू स्वयंभू मनु स्वयंभू मनु स्वयंभू दशमूख रावन वही प्रताव भानू जो प्रकाश है उनका ही बेटाव मूल सबका अच्छा है लेकिन परिस्थिति देश काल प्रवृति और प्रकृति के कारण आदमी दशमुख बन जाता है आदमी दशर्थ बन जाता है बकि जहां उद्गरू स्थान है वहां तुलसी विज्ञान को बड़ा आदर देते हैं लेकिन अपना सवीनई विरोध भी प्रकट करते हैं दिज्ञान कहता है ये दुनिया जड़ का विस्तार है पहले कुछ नहीं था अमीबा फला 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 थोड़ा चैतन दिखा फिर ये देखा फिर ये देखा फिर ये हुआ इससे पहले सब जड़ था और इससे फिर ये हुआ फिर ये हुआ फिर बंदर हुआ फिर ये हुआ हमारे दशावतार को भी महापुर्श इस उत्करांती के रूप में भी प्रदर्श दिखा देते हैं कि ये भी तो एक कथे कि पहले मचली फिर ये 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 ठीक है एक लिए तुनसी ने विनाई पत्रिका में लिखा है कि मेरी आत्मान भूती में भौतिक जगत का विकास जड़ से जुरूर हुआ हो कि तोडो अनो को तोडो उसको तोड़ो उसको तोडो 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 गौट पार्टिकल तरे तक पहुंच जाओ दो लेकिन तुरसी कहते हैं ये विलास जड़ का नहीं है ये चिद विलास है ये चैतन्य का विलास है निरंतर चैतन्य विक्सीत होता रहा है ये चिद विलास है चैतसिक विकास है बूजत बूजत बूजे तुलसी कहे कोई गुरु की किरपा है तो ही समझ में आता है दिरे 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 समझ में आता है तो दशमुक अथवादाशरत मूल डौनों का पवित्र उपजय जदपी पुलत्षकुल रावण को लो पावन, अमल, अनूब किसी के कुल को इतना अदर दिया हो कैसा कुल है रावण का पावन कैसा कुल है निर्मल कैसा कुल है उसके समान दुसरे का कुल नहों ऐसा अनुप तदपी मही सुर्श राप बस फिर भी ब्रह्मनों के शापने कारण परिस्थिती देश कारण प्रवृत्ति और प्रकृति के कारण बये सकल अघरूप सवराक्षस हो गए तो मूल में रावन अच्छा है इसलिए रावन अवतार है और अवतार का दर्शन होना चाहिए इसलिए रावन को अन देखा न करें मेरे हनुमान जी के आख रावन का दर्शन कर रहे है लंका ए लंक दर्शन के अंबरकत उसने पहली बार रावन को देखा तो स्वय हुए दे सायना की एक देख सायना की एक देख मन्दिर मागु एक देख मन्दिर मागु एक देख आओ बोनीर महाँट के देख सोये हुए आदैंको देख कर पूरा का पूरा नीर्णैरना मुश्किल होता है अध्सोया है तो प्या तॉस्ष्छन का नीर्णै कर पाह Union में है तूर अगलबंगोर के परीश सर से नीर्णै कर सकते हैं कि कैसा होना चाहिए लेकिन सोये के लिए निर्णे तो कोई जागरुत है हमसे बात करे हम मुलाकात करे दो पात बार मिले उसका अनुभव करने के बाद हम कुछ निर्णे कर सकते हैं कि कैसा है कैसा है लेकिन हनवान जी की विबे की दृष्टी ने रावन के दर्शन में पहला ये निर्णे किया कि ये आदमी तमोगुण प्रधान लगता है क्योंकि वईदे ही तो मंदीर में है नहीं और सो रहा है जीवन में भक्ति न हो शांती न हो और कोई सोया ही रहे तो हन्मान जी के आख कहते है ये आदमी तमोगुणिया उसको चैन नहीं होना चाहिए कि भजन नहीं है मनू को भजन नहीं है वेराग नहीं है अरी नाम में चुग गया कूल बड़ा पवित्र है मेरे बेटी बेटियां सब उतान पाद जैसा बेटा उसका बेटा द्रूव मेरी बेटी डेव हूती उनका बेटा कपील मेरा कितना कूल लेकिन मनू सो नहीं पाए क्योंकि अभी मुझे वेराग नहीं आया और रावन सोया हुआ तब थोड़ा जागना तब जागरूती होश जरूरी है कि मालिक ने इतना दिया तो भी मेने हरी नहीं बजा पहली बात पकड़ी हनुआ ने आदमी तमोगोनी है आदमी जाग नहीं रहा है उसको जागना चाहिए परमातमा जितना ज़्यादा दे आदमी को और जागना चाहिए अथ्वा तो अनुमान जी को यह लगा कि आदमी आदमी थोड़ा ख़बरनी कैसा है निर्णई करना मुश्किल है क्योंकि जिसके पांद ज्यादा सोना होता है वो तो शायद सो भी न सके इसका सोना मुश्किल है पर यह आदमी की चारों और सोना फिर भी सो गया तो निर्णई करना डावा डोले है उनुमान क्या निर्णई करे सुखिया सब संसार है खावे और सोवे बुखिया दास कबीर है जागे और रूवे तो पहला रावन का दर्शन अनुमान जी को इस रूप में हुआ है अनुमान जी वहीं से निकल गए विभीशन के घर गए जो कल हम उसका चर्चा कर चुके हैं जुगति विभीशन सकलत सुनाने जुगति विभीशन जुगति विभीशन जुगति विभीशन सकलत सुनाने शांति शक्ति और भक्ति पाने की कौन युगति है वो विभीशन ने हनुमान जी को सुना दी जिसकी कुछ चर्चाम ने कल की बापा ने भी अंगरे जी में उसको रुपांतरित कर दिया कि शक्ति की युक्ति तेन, बद्ति की तेन युक्ति, और स्वांति की तेन युक्ति यह जब हरमान जी को बता दिया वी भिशों में ता दरी सोही रूप दरिसोई रूप दरिसोई रूप दरिसोई रूप गयंपूने तखा बन असोई यहां हनुमान जी लगू रूप नहीं है अती लगू रूप नहीं है विशालकाय भी नहीं है जो हनुमान जी का मूल है सोई रूप दरिसोई रूप जो अपना मूल रूप है वो ले करके युक्ति जो विवीशन निमार्ग दर्शक ने सुनाई उसके मुताबे भक्ति के पास जाओ ना तब मूल रूप में जाए अपने आपको बड़ा समझ कर मत जाए अपने आपको हम तो कुछ नहीं है हम तो यह है ऐसा ऐसा रोते रोते मत जाओ धरिसो ये रूप अशोक बन में हनवान जी गए जहां सीता जी है अब सीता दर्शन शुरू हो रहा है बीच में फिर रावन का दर्शन टपक पड़ेगा फिर दरबार में रावन का दर्शन तो पहले जानकी का दर्शन तुलसिक कराते है अशोक बन में हनमान जी पहुँच गए सिता जी को देखा उसने निजपद नायन दिये मन राम चरन महू लीन परम दोखिभापवन सुत देखि जान की दीन शक्ती भक्ती और शांती की ये बैठक है वो ऐसे बैठती है ऐसे बैठने वाले में समझ लेना कि ये भक्ती है ये शांती है अनमान जी ने देखा कि ये जान की जी यही सिता है पका तो नहीं कर पाए लेकिन देखे तो कैसे बैठे हैं सिता जी निजपद नायन जान की जी ने अपनी आखे अपने चरण पर रखी है अब जैसे हम पलांटी लगाकर बैठते हैं तो द्रश्टी से चरण दिखते नहीं है मारा तो नहीं देखा था कुछी घणाना नड़ा वो मूटा हो ए यह नहीं देखा था मुझे रिते बैसुजाम तो नहीं जो नहीं है उसी थी मैं मैंने मारा पगनत ही देखा था या तो सिता जी एक ऐसे आसन में बैठी है कि उसने बाया पेर दाएं को ठड़ पर रख रहा है और यह यहाना तो तो यू देखा है तरह योगा तो में करता हो योगा जो करता है जुदा जुदा आसन योगा में अच्छे एक्सरसाइज योगा करना कि दूबे डोक्टर आएं दूबे मैंने मेरे बापा मुझे मेरा अनुबव में जहां भी जाता हूं डॉक्टर मिलता है तो यह मेरी कथा नहीं देखता मेरा कुछ नहीं देखता तबियत बराबर लगती है यह पर भी तबियत अज्जू है जहनों जह पेशा हूँ नहीं यह नहीं देखाई मैंने कि बापू भीस वरस पहला आता है यह उट लागे जा फीट अच्छो में कि तो योगा खाक जो योगा करतो हों को मेरा सब योग मेरी व्यास पीट है स्वामी शरणान जी को पूछा कि पाठ शाड़ा और पाठ का एक अध्यात्मिक अर्थ बताओ तो शरणान स्वामी शरणान देखा एकांत पाठ शाड़ा है और माउन पाठ है अकेले बैठो सहजासन में बैठो यह भी एक असन हमारे शंकर श्हयासन में बैठते है बैठे सहज़ाई संबु सहजासन भी तो मैुरासन ने मिड़क असन ने फुदक फुदक आसन ने यह महरुस महेश योगी कराते थे हाँ महर्श महेश योगी करते थे जवार बक्षी सांग ऑज पमारे उन्हें तो भी मुझे एक लगए बताते बपाप पनी यसा यसा थोड़ी हो जाते थोड़े पनी कि अपे कि अजय आपई ऐस है मैं निए तो नम बते कुम मन याद देदे लो हीन अफुद्धक असन को उचोगे पुद्ध पुद्ध प्रामदेव बाबा ने बहुत ग्रंथ और गुफा से निकाल करके वे योगा को मैदान में रख दिया और लोग बहुत एक्सरसाइज करते हैं अच्छा है लिकिन हम जाड़ भी जाड़ इन कर जो खना लोको इतलुब तु पेट फेर वेज हैं ते पछी आ अब दीजे अंद कि आरे अच्छा बहुत आए इम जा अच्छा है इना ओलेले करों कार वे कि अ मैंने वे यूइक टीचर एक यूचे तो मैं 15 भार सुर्य नमस्कार करो इस रूप से तु सब फीट हो जाए तो बूले मुझे का वता रहे थे कि बाप वाप सुर्य नमस्कार करो बाता रहे थ करते थे, मैंने देखा है, मैं बहुत हैं, मैंने कोटरे काया ना बेली खड़ बैट वियम आम लाम बातीन हुई इन पसमान मैंना अने पतेक्ट कर्यूमा कड़ा कबूलें कमा मां कड़ा कबूलें अमा कहें तूटी जाये तो एना करता हम नमहाराशीय सहे नहीं नहीं ते करता हो नहीं शूरज मानि ले आदिदेव नमस्त प्व्यम प्रसीदा नमभासकर दिवा कर नमस्त प्रभाकर नम बारवार गायतरी मंत्र भोली ले ये जल चड़ावी दिए अने अदिदेव बोली और है ए पूजा मारी मानिये लियू। उट नहीं करतों सिधीवाच्य मन नहीं पर्दू प्ड़ाकर नही जालोगी जालोगी ने योगा करवा, आट पाच पाच वागे ना टीवी हां में बहे किया हुई से, उलो योगी गर्मा चाह मंगे, इनने चाह नब बना वी दे, आनम करना है न यार, मौज करना है, मैं एक करना चाहिए, आप एक्सरसाइज करिए, दौड़िये, चलिए, यह सब जरूरिया, प्लीज करिएगा, लिकि मैं कुछ नहीं करता हूँ, मेरा चलना कितना है, कमरे से एगन के पास, एगन से पमरे में, कमरे से बार मीचे मिलने जाए, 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 जाए अज़ छोटे-छोटे बच्चे स्टीरिंग बगड़ते हैं तो छोड़ते नहीं है इज खुच जलाने की कोई स्टीष्ट करते हैं अपन आवड़त उत्मती अनो नो श्टीरिंग में तो किरनभावता में तो ब्यस्ता है नहीं मननना आवड़ेगाई मननना आवड़ेगाई अपन्त जाने हैं अमान के नंदवाई जाई थे खोटे-खोटे खारन अपने करना अपने जन्दा एक हम ओवाव लगाड़ी देग प्रसी का इंग लेग अनो तेटलोष के उननने प्रसानी जाने पंशी का अनले अपने नंदी नहीं है तोडी नहीं है इस वरे आपे लुआ हूँ ये खरका पग ये खरका हाथ इमाना तुका मोठा करी देगा अपने प्रची बुलाइब प्रची मोठर साइकल नहीं तो मने आवड़े बराबर के एक वकट ट्रैक्टर चलावानी कोशिश करी थे ये अमारे पहला नानी रेले लाइद लाइन ती तलगा जड़ा इमा अवगा एड़े मारे पोलिस पटल नो दिक्रो पोपट रामजी अमेश साथे बनता इने नव ट्रैक्टर लिदू ते मने के बापू ता में व्कार होतामानी कि ये तुमने ट्रैक्टर तपावे अब पर बादेधा है एप यान नहीं टेक्टर लिदू पछी में अवरे शेपन तोई तूमन के जो तो करा मनें बदीज का बर्शेट पुन तना जाननू से मारे तारी पासेती कि तना खबर जेके के सरिवें यहीं और अर्य नहीं अबने उस्यक्त का अब तो चाले हो तेमrka नी व्यवलों कि शुन र horrific प्रेश्चर ने ना इ decisdf लाउगी नाूडी का मिसे की का डिन्धान शैकड FIR एक सै कल उफे चैनल थे निशानी वह जह जवें तरत्मन साय कल और यासा नहीं बजब रड़ किनाभ लगप इश्युट्वाः जने की बट प्लब करेंग जा हैं जब बले जे कुर्ता अब है अगरतो है यहां बदूता है आए अमान नवाल की सारा लाकी इरन बाई भाहिशे के तम ले खिले क्यारे गाड़ी चला ये माले कुछा लुकाम पैरा निधित चला वी तो यह अलग नथी करें गाडियो लावी नथी पन्मारो राम बहु हारी गाडियां कारे से आप यह माले नजावं यह माले नजावं यह माले नजावं हरी राम बजनने माते मारे माले नजावं यह माले नजावं योगा करो तंदुरस्ती ठीक रहेगी वॉक करो जरूर मैं तो वोक भी नहीं करता टॉक करता हूं चार चार घंटे टॉक है आपके साथ लेकिन मेरा अनुभाव है मैं करूं ऐसा मत करना प्लीज हां भई परना वो चिठी जो आपने लिखी है न मेरी सब एक्सरसाइज भगवत क्रिपा से व्यास्पीट पर पूरी हो जाते है चैत्र चड़े नहीं वैशाख उत्रे नहीं यह उब दूसे आप हाल हो जाता है तो यह उसे बदो अवे तम ब्या मिन्ट शाम तिरा को पसी हो बोलो ब्या हो शांती दिभाउ प्यार महुपाड़ो लिए दोसे साइकल ल्यूनाल परोखाव पावन आपने क्या आता रिशी क्या आता तू क्या ने करतार बापान पूछू रिशी क्या आता आता है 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 यह लारानात तो जान कीजिए जे आसन जिस आसन में बैठे हैं अपने अच्छा जवाब दिए चिल दिश भे एक ऐसा आसन होगा कि पैर के तले दिखते होंगे निजपद नयन दिए बक्ती नी बैठक के भी होई बक्ती की मुर्थी तुलसी बना बक्ती का एक चित्र पेश करते है जान की जी एनवान जी की आँखों में कैसी दिखती है तो गोस्वामी जी कहते हैं जान की के नेत्रे नेत्रव अपने पैर पैर पर लगे हो पैर के तले पर बक्ती करने वाले के आँख अपने आचरण पर होती है भक्ति नहीं करने वाले के आँखे दूसरे के आचरन पर होती है कि वो क्या करता है वो क्या करता है इसको भक्ति करनी है और दूसरे का आचरन पर ध्यान न दे खुद के चरन पर ध्यान दे यह पहला लक्षा दूसरा जान की भक्ति रुपा है इसलिए हमें बताती है कि दूसरे के चरण कितने भी सुन्दर होंगे लेकिन तेरी गती तो तेरे चरणों से ही होगी इसलिए तेरी दृष्टी तेरे चरण पर रख दूसरे के चरण प्यारे है तो प्रक्षालन कर लो, स्पर्श कर लो पूजा कर लो यदि वो करने देतो लेकिन उस की उस चरण सुन्दर चरण को पर्ष करने के लिए भी हमारे कैसे भी चरण हो उसी से ही जाना पड़ता है दुसरे की आँख ही बहुत प्यारी हो लेकिन इन मनोह और आँखो को देखने के लिए हमारी कैसी भी आँखो हमें हमारी आँखो से ही देखना पड़े का अपधीपो भवा तो भक्ती ने पहला डुष्टान पहला मेसेज हमें ये दिया कि अपने चरण पर दृष्टी रखे दूसरा ये दिया कि कैसे भी हो मुझे मेरे चरणों से ही गति करना है तीसरा अर्थ यह हो सकता है कि सिता जी ने अपने चरण पर द्रश्टी इसलिए रखी कि मेरे चरण काईम राम के पीछे चलते थे यह यह चरण है जो निरंतर राम के पीछे जाते थे उसी चरण ने इसी मेरे आचरण ने इस ऐसी सिता के उच्चारण ने एक बार राम को कहा यहम्रिग कर अति सुन्दर छाला यह सौने का हिरण है उसका चमड़ा ला दो और मैं नित राम के चरणों में चलने वाली आज मेरी गती सौने में चली गए थी और मेरा अपहरण हो गया इसलिए अपने चरणों की और द्रश्टी मानों चरणों को कंट्रोल कर रही है कि अभी यह मेरे चरण कोई सौने की और गपी न करे कोई प्रलोबन की और जाए ना एक संथ कहते हैं जानकी की द्रश्टी अपने चरण पर इसलिए है कि शास्त्र कहता है कि परमात्मा के दाएं चरण में जो जो चिन्ह होते हैं कुलिश, अंकुश, ध्वज आदी-आदी जो शास्त्री चिन्ह जो परमात्मा के दाएं चरण में होता है वो आदी शक्ति के बाएं चरण में होता है जानकी को राम के चरण के चिन्हों को याद करना है इसलिए वो अपना बाया पैर दाएं पैर के उपर रख कर अपने बाया पैर में जो राम के दाएं पैर में चिन्ह है वो देख करके राम के चरणों की समुरूती अखंड कर रही मेरे बाए बहन नेत्र अपने कदम पर रखा और मन राम चरन महली तुलसी कहे जानकी ने अपने चरन पर रखा और अपना मन राम के चरन में रखा एखती के चित्र है भक्ती की मुर्टी अंकीत की जाने सादक को चाहिए अपनी द्रश्टी अपने आचरण पर रखे और अपना मन प्रभु का सदेव पवित्र आचरण है मधुरा अभी पते रखिलम मधुरम इस मधुरा पती के चरणों में अपना मन लगा है परमदूखी भापवन सुतर इस द्रुश्ट को देखकर मेरे गोस्वामी जी कहते है अन्वाम जी बहुत दुखी हो गए कि मेरी माँ इतनी दिन इतनी मुश्किल में फिर क्या देखा क्रिश्ट अनसीस जटायक बैनी जपती रिदाए रगुपती गुलें से अन्वाम जी में देखा जानकी जी का शरीर कुश्ट हो गया है इस सिद्दांत के रुप में में पेश नहीं करता है लेकिन बहुदा ऐसा होता है दिखता है कि जो भजन करता है उसका शरीर मोटा नहीं होता कुरुश होता है भजन एक तपस्या है भक्ती में शरीर मोटा नहीं होता इससे दंद नहीं पेश कर रहा हूँ कभी कभी मोटा भी हो लेकिन आप ध्यान में रखे लेकिन बहुदा देखा गया है भगत दूबलो होई जा दूबलो शारीरिक रूप नहीं बाकिये मन नो दूबलो नहीं और भक्ती में एक बहुत बड़ा अध्याय आता है वियोग का और वियोग आदमी को दूरबल करता है कृश बना देता है सुखा देता है आदमे को कृशतन शरीर कृश हो गया मैं छुटा था हमारे गाओं में एक मात्मा आया मैं करीब पांच वीज छट्थी श्रेणी में पढ़ रहा था आप रामजी मंदीर से नदी की तरफ जाएं तो वहाँ आखिरी गर था एक कनवी पठेल का उस कनवी वडिल का नाम था शामजी महपा जो मेरी पहली कथा के शुरोता माने जाते तीन लोग जो मैं एक परब के पांस बैठता था और पठाज सुनाता था वो अपने बैंसे चराते थे इसमें एक स्वामजी महपा एक सुखा नानजी और एक सुखा राम तीन मेरे शुरोता थे तीनों कनवी थे पठल थे कड़वा के वहला एने इमन खबन नदी पठल थे वहला महून थी चातो इसमें जो शामजी महपा थे उसके घर एक महत्मा आया पुरे गाउं में बाग फिला दी कमारे गर एक बहुत बड़ा महत्मा आया है बहुत भजनानदी है तो पिरे साथ हुसंतों के परती दर्शन करने किये पहले से ही जनम जनम की आदत रही तो बिखार हम काका नमे की दो के दर्शन करिये मने के करवाज जूई दर्शन तो करवाज जूई हम गए बहुत चोटा था लेकिन तब से काका के साथ है इसी हो रही तरी महानुकि कि उसको इक मेरी मेरी थी नीचे बहस बहस बांते ते उपर इनी सन्हिप थी मासकी उससे मखड़े तो इमात में बैठा अखा प्लंग मा ये कलो मैठों करें प्लंग को लोम hippe ऑने डोलियो मारे डोलियो फैसन्ह 2 minutes मोटा हुए ठोलियो एना उपर एक लो हमाई नी धोलिया बाद हाथ हाओ तूका इना माखी कोई रने तो एनु एक चेलो उड़ाड़े करका हाथ जाई लिया आई हुदिप जाया इतले बैच चेला एक बाद माग्की उड़ाड़ वालो एक बाद जो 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 जरायती से अप्पी नथी अनजरू जो या साथ अगपू नथी अपे लोगों ने क्या प्रचार कर दिया कि बहुत भगना नंदिया अब होता था क्या उसकी गर्दन इतनी आकली तो होते है आंतिया मांतिया मांतिया मां करें गर्दन में रुद्राष्ट की जो मा आथी रुद्राक्ष्ट यह एनिंगड़ा अपफर है बैतनी अब से क्रता आप लेजना नंदीर लेबल मळीगों कि माला करते नहीं है माला फिरते है आपने गर क्या है यह उसे रहा दूना आपड़े सुख दंभ ज्यादा चलता है भाक्ति वह कुरुषप और जानकी के मस्तक पर जो बाल थे वह एक लट में बंद गए थे कुरुषप अनसीस जटा एक बेंद और सुन्दर कान का दो महिनाओं का मिलन देखिए दो महिनाओं का मिलन सुन्दर कान में एक का नाम है एक जटा और दूसरी का नाम है त्री जटा दो महिनाओं का समनवाई है सत्षंग एक जटा जानकी त्री जटा जो जानकी की विपत्ति की संगी नी बनी है त्री जटा का अर्थ होता है जिसमें गिनान है भक्ति है कर्म है इत्री जटा है जानकी एक जटा है एक जटा मिम्स अब कोई ज्यान अब कोई भक्ति अब कोई कर्म कुछ नहीं केवल एक राम की शरना गती है निजपद नयन दिये मन राम चरन महंदीन केवल एक जटा बस एक जटा बस तुपक्की करके बैठे क्रुशत अनुसीश जटा एक बेनी अज्यपती हिर्दये रगुपती गुनश्रे जब करती है किस मंतर का जब करती है गुनश्रेनी डगवान के अनंत गुनों की जो शरिंखला है एक माला है प्रभु के को गुनों का जब करती है अब जब होट से होता है यहां होट से जब नहीं कर रही है राम सुंदर है राम सुशील है राम वीर है दान वीर है दया वीर है क्षमावीर है विद्यावीर है सारंपानी है अम होटों से नहीं बोलती है भक्ति का मतलब है जो भजन करता है न किसी का होटों से बड़ा ही नहीं करते रिदय रगुपति गुनश्रेन रदय से जब करती है दिल का जाए सांसों की माला पे सिमरू में लिकाना सिमरू में लिकाना सांसो की माला पे सांसो की माला पे सिमरू में सितराम सिमरू में सिकराम सिमरू में सिकराम सांसों की माला पे घाये सांसों की माला पे नसरत फत्याली साथ का दाया हुआ कंपोजिशन उसका और दुनिया में भेड़निस कर दिया इस मोटे शरीर वाले अद्वी ने उसका है ये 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 सांसों की नाला पे सिमरू में इका नाम सिमरू में इका नाम अपने मन की बैदान। अपने मन की में जान। और तुमरे मन की मरराण। अपने मन की में इका नाम अपने मन की में जान। अपने मन की में जान। में जान। स्वेटाण। अपने मन की मीनधिन जान। अपने मन की में जान। कर दोची तोटी जाओ इट लो गव्राऊ वो गुड़ा हो उसमारा कब नहीं तो केनडा मां बद्धू उंधू से एक तर देश मां जो लिस्टावे नापड़ी पास है जमन जमन पहली मिठाए ज़ए आ आ आ आ आ रेमणा थी शरू देख कि अधर पैली स्वीट मुनाम हो जी ओ मानस ने आगल मुहां बड़वानी हिम्मत आवे रसग्रम की खूले पामा सीधु तुवेर इंग्मन नुशाग जी आपसी बीजु बीजु सारसे ले खुशी ना कबर जे बहु खुशी कबर से आया बड़ामनी बर्फी बहु खुशी कबर से चार-पांच अजार मानसों ने रोज जमाड़ वा और ने हमां बड़ामनी बर्फी खूड़ा जी बड़ाम तो आप बुत्ति देवज खूड़ा जी के बिजो कोई नो खूड़ा जी बड़ामनी बर्फ अजिए पर्फी तो बर्फी होए हमार त्यागी मातमा उसे नहीं हम इसे नहीं है कि अध्यागी एम खोटा थ्यागी थे गया उतावल माझने तुरशी ने क्या जबह मुकीन निकली जबह इस नहीं है यह अने कृते बर्फी नो उप्यों बर्फी शब्दों नो ने कृते उप्यों करें अबदा गुड रहस्यों चाहिए और अधिकारी ने कई शकाहिए कुपात्र नी आगाल पानबाय वस्तू न वोर्वी समझीन रही है चूप मर ने आवी ने धननो डगलो करें बले होई मोटो कुपात्र नी आगाल पानबाय वस्तून वोर्ये ने समझीने रही है चूप मर ने आवी ने धननो डगलो करें मोटों कुपात्र नी आगाल पानबाय वस्तून वस्तून शक्राइट ने वस्तून वस्तून करें वस्तु और ये समझी ने तो बदान नी बरफी रोटली कडी पुलाव बटाका वड़ा आमली नी चटनी पापड़ पापड़ी गौल के रिनू अथानू आने च्छा आपने मन की माइदान। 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 हम उपर सुनें पुछी मुखे देवान। माइदान। माइदान। अपने मन की मेरा तु मेरे मन की राहन। अपने मान की मेरे दान। अपने माइदान। सांसों की माला पे सांसों की माला पे सांसों की माला पे सांसों की माला पे सिमरुमे सितारां सिमरुमे सितारां कर दो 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 कर पर आप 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 के शाओ सांसों की माला पे सिमरू में सिकारा सिमरू में सिकारा सिमरू में सिकारा कुष तनुसेश जटा एक बेनी जब तिहर्दाई रगुपति गुन स्रेनी परमात्मा के गुन की श्रंखला का जब ओठों से नहीं हिरिदाई से कर रहे किसी की अच्छी बातों को जहां तक संभव हो दिल में रखकर दिल से सराहना करना उपर से बोलना न रह सको जरूरी हो तब बोलो बाकी ओठों से बोलने के कारण शायद सामने वाले को एहंकार भी आ सकता है वो सकता है वो पचा भी न अपाए इसलिए रामचरित मानस में जब कास रिदै से जब करने की बात लिखिये है विश्वा मित्र महराज अवद्पती दश्रजी के सब काम पुरुन करके अयद्या से बालकांड में जब विदा लेते हैं तब जात सराहत मन ही मन अपने मन में सराहना करते हैं इससे पुर्वा जनत की पुष्पवातिका में सीता को देखकर भगवान राम लोड़ते हैं तो जानकी कि महिमा का ओठों से बर्णन नहीं किया हिदाई सराहत सी अलुनाई गुरु समी पगवनें डौ भाई जपती हिदाई रगवपती भक्ति वो है वो दिल से जब करती है इसका मतलब यह नहीं कि हम ओठों से नकर यह जरूरी है दीरे दीरे वहाँ पहुंचा जाता है माला जरूरी यह समथ समथना यह भी जरूरी तो भक्ति का एक चित्र यहां अंकीत किया श्री हनवान जी सोच रहे हैं कि क्या करूँ पता तो लग गया कि यह है अब प्रगट हूँ इसी रूप में प्रगट हूँ क्या करूँ? रातरिका समगी है श्री हनवान जी ने निरणई किया और जानकी जी जिस ब्रिक्ष और नीचे बैठी है उस ब्रिक्ष के गनी पतो में अनवान जी बैठ गए है सोचने के लिए बैठ गए है किसी के लिए पक्का निरणई लेने से पहले थोड़ा बैठो, थोड़ा सोचो, गहन गने पत्तों की डाली पर हनुमान जी बैठे, इसका मतलब है मेरी समझ में, गहन चिंतन कर रहा है, और ये पत्ते हरे हैं, उसके कीसलई लाल है, नूतन है, उसकी डाली पर इस शाखा पर हनुमान जी बैठे, चिंतन लाल रंग है प्रेम का हरा रंग है करुणा का दुसरों के हीत का दुसरों के शुब का हमारा चिंतन हरा होना चाहिए हमारा चिंतन प्रेम पुर्ण होना चाहिए द्वेश पुर्ण नहीं यह उन्मान जी की भूमी का है विचार करते हैं तर्व पल्लव महरहा लुकाई ब्रिक्ष के पल्लव में छिप गए बाबा और सोच रहे कि क्या करूं क्या करूं अब चिंतन चन ही रहा था इतने में घटना घटी तेहिए वसर रावन तंह आ असंग नारी बहु प्येश्ट तेहिए बाबाबाब उसी समय यहां अनुमान जी का चिंतन चल रहा है गहरा गहन चिंतन में ना यहां कुश्टन हिर्दाई से जप रही है उसी समय बिल्कुल चौथा प्रहर हो उने को रात्री पूरी होने की तैयारी है उसी समय भूर भैव सोच रहे थे इतने में रावन आया अनुमान जी ने देखा हो यह आदमी को मैंने सोया हुआ देखा था वही तो है लेकिन इतना जल्दी जाग कर आया है तो अनुमान जी का रावन का दर्शन बदल रहा है कि बले ही सोया हुआ है लेकिन लगता है समय पर जागता भी है और जागरम तब है जब जानकी के दर्शन की चाह हो जाए जब सीता तक जाने की इच्छा इच्छा छोड़ो काम ना हो जाए किसी भी रूप में जया लेकिन जया है और हनुमान जी ने चिंतन आगे बढ़ा कि आदमी अकेला नहीं आया है रावन ने सीता को अपने बस में समझी होती तो रावन अकेले मिलने आता है लेकिन ये आदमी अवतार है मजबूर कर रहा है चिंतन के लिए कि आया तो अकेले नहीं आया अपनी कई राणियों को लेकर आया है कल कोई जानकी पर उंगली न उठा दे कि मैं सीता को मिलने गया तब अकेले नहीं गया था दोबी से रावन कई गुना अच्छा निकला कई गुना अच्छा निकला बोर का समय है और सीता परनारी है उसको मिलने में कहीं दाग न लग जाएं इसलिए अपनी राणियों को लेकर किसे आज भी कई कई सादूओं में नियम है कि अकेला सादू नहीं जाता किसी न किसे साथ में ले चलता है जिसको पूरा अपने जिवन पर कंट्रोल है राम भजन से उसको कोई चिंता नहीं संदनारि बहुकिये बनावा और ठाठ माट से आया है ठाठ माट से भक्ति के दर्शन करने हो तो आदमी में एक रौन गोनी चाहिए और आदमी केवल अकेला शांती पाने के लिए के नहीं आया अकेला ब्रप्ति के दर्शन के नहीं आया इनके साथ जो जो जुड़े थे सब को लेकर आया और जानकी कि मुर्ति का स्थापन अभी हमने किया कि ऐसे बैठी है अनुमान जी उपर है इस मंजर को नजरों में रखो और हनुमान जी बहुत कान है इसे कर रहे है तरुप अलों से कि ये बूलेगा क्या जरत देखो कहरावन सुनू सुमूखी सयावन मानस की चोपाई लिए सुनिये साथ ये मानस मंत्रा है कहरावन सुनू सुमूखी सयावन मंदो दरी आदी साथ ये रावन रावन बहुत बुद्धिमान है इसके पांस बड़ी आखे हैं हमारे पास तो दो-दो है इनके पास बीस है आदमी देखने में और बुद्धि में भूल कर रहा है वो सीता को संबो भीट करते हुए कहते हैं सुमूखी ए सुन्दर मुखवाली सीता पर पुर्वपक्ष कहता है क्रिसतनू सीस अनमान जी सीता पर सुखी हुई है गाद बैठ गए है कोई सुमूख रहा है इने वक्ति सुखी दुरबल है क्रशकाय है और रावन जैसा बुद्धि मान भूल कर गया कि ऐसी सुखे हुए शरीर वाली जानकी जिसका रूप नहीं रहा है चेहरे पर ऐसे दुख के कारण उसको सुमूख ही कहते है या तो रावन भूल कर रहा है या तो हम रावन के दर्शन में भूल कर रहा है सावधान रावन हमको बता रहा है कि तुम लोग मुझे ये मानते हो कि मैं रूप का दिवाना हूँ रूप का दिवाना होता तो जानकी में अभी कुरुशतन है कोई रूप जैसा दिखता नहीं वेकिन फिर भी मैं सुमुख ही कहता हूँ मैं दुनिया को सुमुख का एक नई व्याक्षा देना चाहता हूँ कि मेरी दुश्टी में उसी का ही मुख सुमुख है जिसके मुख से निरंतर हरी नाम निकलता जाता तो इरदै रभुवति गुंस रहे ली निरंतर माला चल रहे हरी की इस जगत में उसी का मुख सुमुख सुमुख है जिसके मुख से हरी नाम निकलता है और सयानी बहुत समझदार कहा है बहुत समझदार मैं बीस पैरों से दोड़ता रहा बीस हाथों से लूटता रहा मैं जगत में दोड़ता ही रहा बीस हाथों से दुनिया को लूटता रहा बीस आँखों से देखता रहा लेकिन धन्य है तो अपने पैरों में दृष्टी जड़ा कर बैठी हो एक मात्र कदम थोड़ा लड़ खड़ा गए स्वर्ण म्रग के पीछे इसके बोध पा करके जानकी जी शांत बैठ गई है जगत को दिखा रहे यही तो सयानव है कि जिस कदमों से बूरा अनुभव हो जाए ये कदम फिर उसकी तरफ न जाए और रुख जाए वो सयानव है वो बुद्धिवादा कहराव सुनूं सुनूं की सयानी मंदो दरी आदी से बुद्धिवादा ए सुमकी ए सयानी सीते ये मेरे साथ मेरी पाट महीशी मंदो दरी और अन्य रानिया है ये मंदो दरी आदी रानियों को मैं लेकर इसलिए आया हूँ जैसे कोई आदमी पुजा करने जाए तो फूल ले जाए फल ले जाए पुजा की सामगरी ले जाए मैं तुझे क्या समर्पन करो मैं लंका की पाट महीशी मंदो दरी और अन्य रानियों को तुमारे पांस लेकर आया हूँ और कहता हूँ तव अनूजरी कराउं पनूरा एक बार बीलो मंदो दरी आदी रानियों को तुमारे किंकरी बना दो एक अर्थ में एकी प्रलोभन दे रहा है यदि तुम मेरी बात मान लो तुमारे अनूचरी सेविका दासियां बना दो तुमसी ने रावन से पूछा कि ये तुम अफर कर रहा है सब छोड़ रहा है तुझे चाहिए क्या मुले एक बार जान की मेरे सामने देखे एक बार के मुले एक बार हनवान जी देख रहा है सुन रहा है एक तो प्रलोभन है आज रावन में बहुत कुछ चल रहा है पहली बात तो सुन रुप में तो लगे ओफर कर रहा है सब गुलाम बन जाए तु मेरे साथ रहे वगेरा लेकिन रावन कह रहा है कि मेरा पन शब्द है पन मन्दो दरी आदी सबरानि तव अनुचरी करो पन मोरा मैं तो मेरा पन मेरा मेरी प्रतिग्या है वो पूरी करूँ रावन की प्रतिग्या क्या है वो ही भजन नहीं तामस दिया मेरे से भजन नहीं होगा मैं वैर रखूंगा जीवन परियंद और राम के आज मरूँगा तो मैं तो मुक्त हो जाओंगा लेकिन मेरा कर्तब भी है मेरे साथ जिनका प्रारग्द जुड़ा है उसकी मुक्ति कब होगी ए जगदंबा तुम आज से एक बार उस अपनी किंकरी बना दे कि मेरे जाने के बाद तुम उस पर कृपा करेगी इन सब को तुम और नहीं रहने देगी तुम इन पर कृपा कर एक बार बिलो मान एक नारी की एक द्रस्टी प्राप्त करने के लिए इतने बड़ी कुर्बानी या तो रावन कामी है या तो रावन यदि समझदार है तो इतने बड़ी की एक नारी की एक आँख प्राप्त करने के लिए इतना बड़ा वो करने गया लेकिन नहीं रावन कहता है ये सब तुमें दे दूँ लेकिन है जगदंबा एक बार बिलो कुम मुरा एक बार तेरी कृपा द्रस्टी से मेरे सामने देग अब जवाब देती है साम सरोज दाम समसुंदर प्रभभुज करी कर साम दर लेकिन खांदान महीला किसी को जवाब दे और विदेश में और वो एक विधर्मी दूसरी वो आदमी है उनके सामने बोलना है तब एक आदर शुनारी एक मर्यादा एक विवेक रख दिया जानकी को रावर को जाब देना है क्या किया नीचे देखी एक तिन का तोड़ा गास था अशुक वातिका में लोन नहीं थी गास थे तो जानकी के चरण के अगल बगल में थोड़ा गास था क्या वहाँ कोई सिचाई नहीं कर रहा था लेकिन अगल बगल में गास थे क्यों जानकी रोती थी तब उसके अशुरु बिंदू वहाँ गिरते थे और सिता के आंसु नहीं कुछ तिनकों को हरा भरा रखे मेरी मा में वहीं से एक तिन का उठाए त्रिन मरियादा से बात करते साहिब हमारा गामड़ा मा वह उने बोलेग महीं पड़ वह जो ससरानी साथ बात करने तो हम बावन वाडू करिम करें बापुजी यह गरे न थी मारत तमारे साथ बात कर वी पड़े मने मरियादा तूटे तुमाग का तो हम आँ आँ जानकी क्या करें किसके आड लें तो तुलसी कहते हैं एक तिन का रख तिन का क्या आड की द्रश्टी तिन के के प्रती मनुक बात दिन के से कर रही है सुना रही है राभ एक संथ में कहा सीता ने तुरण क्यों तोड़ा एक पत्ता लेकर भी तो कर सकती थी कि पत्ता गिरा हो लेकर इसकी आड में इसकी मरियादा में बात कर सकती थी अथ्वा तो अपना हाथ करके भी बात कर सकती थी अथ्वा तो अपने जो वलकल पहने होंगे इंसे वलकल का एक छेड़ा आड़ कर सकती थी लेकिन तिनका इसलिए बहुत सा जवाब तिनके में छिपा हुआ पहला जवाब दशानन तुने मुझे सामराग्णी होने का बनाने का उफर किया कि मंदोदर यादि राणियों को तेरी गुलाम बना दो और लंका की महिशी बना दो लेकिन रावन तेरे वईभाव की किम्मत मेरे पास तिनके के समान भी नहीं है तिनके के लिए और सच्चा वहिरागी रामायन में लिखा है तुनसमसिद्धि तीनी गुण त्यागी जो तिनके के तरख तीना गुण को छोड़ दे वो वहिरागी आज परम वहिरागी नहीं है मां तरह वहिभाव मेरी दृष्टी में तिनके के समराबर है दूसरा दर्शन सिता जी ने तिनके के बता करके कहा कि मुझे खबर है रावन कि मैं तेरी बात नहीं मानूंगी तो तुम मुझे मार देगा मेरी मृत्ति होगी तो सुन राम के विर्ख में अब मुझे मेरा प्राण तिनके की तरह भी प्यारा नहीं है ले ले प्राण तिनका की तरह छोड़ दूँ और जब बेहन पर दुख पड़ता है तो बाप याद आए लेकिन बाप बहुत बूड़ा हो गया हो तो याद तो आए लेकिन वो बेचारा कहां दौड़कर मदद में आएगा मा याद आए लेकिन मा भी बाप बुड़ा है तो मा भी तब एक बहन को अपना भाई याद आता है कि यह भाई मेरे सामने रावन हैं कि मैं उसको जवाब देटा हूं तुझे याद कर गास का तिंका कि गास का तिंका यह पृत्वी की संतान और मेरी मा जानकी भी पृत्वी की संतान है यह बहन भाई है तरूनी मानी जानती और त्रून ये प्रुथ्वी के बेन भाई है तरूनी और त्रून ये गास और कहां भाई को बोलाओं इसलिए गास तनकला जिवो है ने तो भाई काम मा आवे बिजाता मा नो आवे बाद हां ठीका जिवो होई तो भाई काम अपवाद होई एक एकाम मानौ आवे बाद जुदिश है पान तनकला जिवोई भाई काम त्रून दरी को तो कहती बाई दे और तुरसिदात जी शीता बोली ऐसा नहीं कह रहे जानकी बोली ऐसा नहीं कह रहे बाई दे की रावन हुट तु मोझे ले जा कर क्या करेगा मैं देह मैं मैं नई हूं मैं रएड़ेह की कन्या हूँ मैं च्षाया हूँ रावन च्षाया को पकड़ा नहीं जाता पापा मारमा बाचका मारमा त्रुनदरियोट तहती बैदे और खांदान नारी परिस्थिती वस ऐसी स्थिती में आ जाए और किसी से उसको बात्चीत करनी पड़े तो भी सुमिरी अवधपती परमस्थिती ए मेरे परमस्थिती अवधपती इनका अखंड स्मरण करती करती बोली है गास का तिन का आगे करके जानकी जी ने जवाब दिया मेरी द्रश्टी पाने के लिए तो अधिकारी नहीं है तुदा संक्षित कर दो और जब इनकार हुआ तो सुनु रावन खद्योत प्रकास ए रावन जुगनु के प्रकास से कभी कमल नहीं खिलते कमल खिलने के लिए सुर्योदा ही चरूदी मेरा राम सुर्यम हो उसी है तो अंधगार रावी हो निशी चरो रात्री में विहर और रात्री में जुगनु चमकते है सुरज में सुर्यवांशी की पुत्रवदू हूँ सुर्यवांशी राम की पत्दे सुनु रावन खद्योत जुगनु जुगनु से नली में विक्सित नहीं होती कभी विक्सित हो सकती है दुनिया में कभी देखा है तो मुझे प्रवावित नहीं कर सकता है और रावन को तिनके के समान किया इंकार उनकी हर बात को वो कर दिया माने तब रावन एड़न गुसे में आ गया और क्रोध में आकर परुस बचन सुनी काड़ी असी राम को सुर्य के समान बोल दिया मुझे एक जुगनू समझा सुनते ही क्रोधी तड़ावन ने अपनी तलवार खिंची बाहर मायान से इस तलवार का नाम था चंद्रहांस और निकाले मैं तेरा शिर काड़ दूँगा सीता तुने मेरा अपमान दे रहा है मैं तो जाज शिर काड़ू अब जानकी ने द्रश्टी उपर की अभी तक ही पैर में थी फिर त्रिन में है अब उपर रावन ने खड़क खिचा है और जानकी जी तलवार का नाम चंद्रहांस से सिल किसे लिए कहते हैं चंद्रहास हरुमम परिता है तलवार तू भी नारी जाती हूं भी नारी जाती मैं भी नारी जाती तू भी मयान में रहने के आदती मैं भी मर्यादा में रहने के आदती तुझे में जा रहे मुझे मेरा पापी व्रत्य का तेज और धार तू भी मौके पर बाहर निकलती है और भारत की नारी भी जब जवाब देने योग्य होता है तब बाहर आती है चंद्रहास अरू मम परिताप परमात्मा के विरह का परिताप सहें करने से तो बहतर है कि तू मेरा परिताप हर ले मेरे करदन पर आजा लेकिन रावन को साप साप मेसेज दे दिया कि मेरे कंट में राम की भुजा आ सकती है राम के हाथ मेरे कंट में आ सकते है तू नहीं अपमाने इतरावन अन्वान जी कि अब आपक कल्पना करो में में साथ साथ धन्मान जी को देख आगा रहा हूं यह आदमी की मनोदशा क्या होगी कि क्या करूँ लेकिन गहन चिंतन में डुगा उताओ पदलू नथी भरू अभी अभी सुन लू बाकियां जातों हैं तो पाचल की पकड़िन मारी ना को मेरी म मां के सामने तु ऐसा बोल लिखने तोड़ा धीर अपने को संभाला किसने प्रेणा दी संभलने की जाड ने अशोक के ब्रिक्षन हो कि जाड मूं उभू रही से भागतू नती मारे जल्दी भागों यहां मारी कापी कपी चंचलताना उप्योग न करूं यहां जाड पर ब इनुपल उथत भी बहुत गहन चिंदन कर रहे हैं अवे रावन ने मारने की यह बात हुई उसे ही समय हनुआ जी बहुत कश्व कश्व क्या करूं इतने वे मंदोदरी बोली मालिक नारी परहे से वार न की जाए है भक्ति हाची वह ने तो दुश्मन ना घरमा थी आपना सपोर्टर निकल तो की सची होनी चाहिए मरियादार उवियक पका होना तो दुश्मन के घर से मारो हाथ जाली नहीं जैसे मुझे दुश्मन ओज सजन सुदी डिवसो जुदा ही ना जाए जे इजशे जरूर मिलन सुदी गनिदैंवाला मंदोदरी ने रोका खरे समय पर इस देश की नारियों ने बहुत काम किया रोक लिए रावन ने सीता को मुद्द दी एक महिने की मुद्द देता हूँ और एक महिने में तुने मेरी बात न कुबल की तुमें शिरकाट दोगा रख ससियों को सुचना दिए कि सिता को तरास दो बैदो पर आवन मंदोदरी अधिरानियों को लेकर लोट गया अब जान कीजी चिंतावे कि एक महिने में अधिठाकुर नाया तो क्या होगा फिर बहुत रोई शिरी हनुमान जी बहुत कश्व कश्व क्या करूँ लेकिन फिर भी दिरे दिरे बहुत चिंतन चल रहा है राक्षसियां बहँप्रकार के मंदब भीष एकदम भीषन रूप ले लेकर रावन की आगलां से सिता को डराने लगी इतने में हनुमान जी को लगा कि अब तुमें खाब कूँ कुदू इतने में त्रिजटा नाम राक्षसी एक रामचरन रहती विपून विवेकर त्रिजटा नाम की एक राक्षसी जो रामचरन में रती रखती थी ग्यान कर्म भक्ति का समनवीत रूप था वो जानकी को डाटस देती है सिता जी कहती है मा कहीं से अगनी लादे में जल जाओ मुझे मर जाना है त्रिजटा आश्वासन देती है और कहती है कि जानकी ये लंका है यहां रात्री में अगनी नहीं मिलती हनमान जी सब निवेदन सुन रहे लंका में रात में अगनी नहीं मिलती अगनी का अभाव है कोई बड़ा नेता किसी मुलक का यात्रा करता है कोई कहता है पानी का अभाव है तो टेंकर की विवस्था कर देता है कोई कहता है फ़ला का अभाव है को अभाव है कि अगनी का अभाव है कल घर घर में लगा दो सब को सुविधा कर दो सब के घर में अगनी का फाइदा पहुचा दो त्रिजटा आस्वा संदे कर चली गई राक्सस यू का कि त्रास मत दो अपनी मर्यादा में रहो त्रिजटा जाती है अब जान किजी बहुत विरहा कुल बनी है कैसी भी परिस्थिति होन बाप शरणा गती नहीं बदनेगे चाहें बस शरणा गती बचाएगा प्रलोभन आएगा ब्रह आएगा धारी हुई मानसिक्ता सफल नहीं होगी और हमारा चित डामा टोल हो जाएगा लेकिन शरणा अज जानकी का चित डामा टोल हुआ जो निरंतर राम गुन श्रैनी को स्मरने वाली जो रावन से भी बात करें तो रखुपती गुन श्रैनी अवधुपती का स्मरन नहीं चुकती वो आज शरणा गती दूसरे की करने लगी अशोक की शरणा गती ब्रिक्ष की शरणा गती करी राम भुल गई अब दिखो अब राम का स्मरन कट गया सुनहू बिनायमम बिन बिटप असोका सत्यनाम करू हरूमा सोका है अशोक वरिक्ष मेरा बिनाई सुन ज्यानी ओढ़नी वरिटू होई एनी पास है जात लंबावाई ज्यात जाडवावनी आरे हात नो पहलावाई सुनहू बिने लेकिन दुख भुभुक्षिता किन करोती पापं खिना नरा निश्करुना भवंती दुख आदमे के पास क्या वो ने कराता बिल्कुल अशोक की शर्णा के दुख शकी और कहती है तुमारा नाम सच कर अशोक का नाम सच है कि राम नाम सच है हम तो कहते हैं राम नाम सच है आज जानकी कहती है तेरा नाम सच है तु अशोक है मुझे शोक नहीं होना चाहिए तेरे नीचे तेरा नाम सच्चा कर राम नाम सथ राम नाम सथ कहने वाली अशोक नाम सथ अशोक नाम सथ शर्नागती बिन्न हो गई अब तब हनुमान जी से नहीं आए उसी समय इदिन हमुद्रिका डारिदत अब विल्म करने में खत्रा है कि मां की शर्नागती गलत राह पर जा रही है और उसी समय हनुमान जी ने राम नाम अंकीत मुद्रिका डारी हरी नाम ठैकने युग्य नहीं है हरी नाम जपने का बात है आज तक हनुमान ने इस मुख को मुख में संभाल रखा था प्रभु मुद्रिका मेली मुख माई लेकिन आज हनुमान जी ने दिन हमुद्रिका डारी टब फैंक दे जानकी को बोग देते है कि तुने राम स्मर्ण छोड़ दिया तो मैं भी छोड़ देता हूँ ले बताना था कि जिस राम नाम से में समंदर नाम गया जिस नाम राम नाम से में इतनी बाधाओं को पार किया और मां तुन इस राम की एक रूपा सती है और तुम आज अशोक सत राम नाम सत नहीं और राम नाम चुक गई तो बताना चाहिए तो कमा भी छोड़ देता हूँ ले लेकिन छोड़ा कब जान कीजी अशोक रिक्ष से अगनी मांगने के लिए हाथ हुचा करती है तुम मुझे अगनी दे शिरी हनवान जी ने सोचा अब मुद्रिका डालू बंदर के मुक से ज़्यादा राम नाम भक्ति के हाथ में ज़्यादा सुरक्षित हो जाएगा इसलिए हनुमान जी ने दिन हमुद्रिका डारी तब एक तो मा को समुर्थ ही करा दी कि राम नाम नहीं छोड़ना चाहिए और दूसरा गिरेगी नहीं राम नाम गिरता नहीं भक्ति उसको उठा लेती है और जैसे आथ ऐसे किये मुद्रिका और जानकी जी को क्या हो जनु असोक अंगार अगनी मांग रही थी तो लगा यह कोई अगनी अगनी अशोक व्रिक्षन है मानो मुझे अगनी दे दिया लिया और जब मुद्रिका देखे तो चकीत चीते मुद्री पहिचा चकीते से मुदरी का पहचान कि को ये तो मेरे बाप ने कन्यादान के सबए देथी ये मुदरी का यहां कहां से आगे और जान कि अब मुदरी का से बातचीत कर रही है ये बहन सबसे पहले अज़्या की राज्य लक्ष्मी ने राम को छोड़ दिया उसके बाद मैं राम को मुर्ट के पांचे बागने के लिए कहा और मैंने राम को छोड़ा और आज तू भी राम की उंगली छोड़ कर यहां आ गए नारी का भरोसा कौन करेगा तुझे यहां नहीं आना चाहिए था तो कहां से आई बापचित कर रही है हमारे मिथिला के रामाईनी लोग तो कहते हैं कि जानकी उस समय यह मिथिला की मुद्रिका है न इसलिए मैथिली भाषा में बात करती थी पर मुद्रिका मैथिली भाषा में उसका जवाब देती थी उसके पद लिखे गए मैथिला में उसके सुंदर सुंदर लोग पद है जिसमें यह भाव है मुद्रिका और जानकी का सुंदर संवाद रचा जाता है जानकी जी बहुत अवड़ो में है कि ये मुद्रिका कहां से आई सोच रही है जीती को सकई अजय रघुरा ये मुद्रिका राम के पास थी और राम को कोई जीत नहीं सकता राम अजय है बिना जीते राम से मुद्रिका प्राप्त नहीं कर सकता तो राम को जीत नहीं सकता तो राम के पांच से तो कोई ला नहीं सकता और माया से तो ऐसी मुद्रिका बन नहीं सकती और माया भी मुद्रिका हो तो मेरे हाथ में आकर भस्म हो जाती तो ये मुद्रिका आई कहां से अब हनुमान जी को लगा कि अब आउसर है मेरे बोलने का श्री हनमान जी महराज ने सोचा कि किसी की व्यथा दूर करनी हो तो एक मात्र उपाय है कथा राम चंद्र गुन बरने ला सुनत जी सीटा करें दूर करें दूर करें नाच्वुन वही ने चारे आंगन वाका होई अगी जन कथा गायो ने तन व्यास्पित नी जरूरूती ही तो डाल उपर ये बेठो बेठो गातो होई राम चंद्र बरने ला अशो लंका माराम पारा हैं बेठी भाई वक्ता है अनुवान जी श्रोता है मेरी मां जान की रावन्णा घर्मा राम कता बेवार मुए करिया यह वक्ता हरी करिपा क्या नहीं करवा सकती हैं अब आपसे आपको निमंत्रि, अरी कृपा क्या नहीं करवा सकती, दूसरे फाफा मत मारना, मुरारी बापु को देखना, साथ, जेगा प्रगमा, स्लीपर लो तू, आज लोग को चार्टर करके मेरे पीछे दोड़ते हैं, ये राम कृपा, ये गुरु कृपा है, अपको अच्छ इसलिए में करता नहीं, मेरी आत्म कथा, अपकी जो अभाव से, मैंने जिवन गुजारा है, आज राम के दाब के परताब से, तो लगा जोड़ू, चांडल डामती सूर्ज बिनी क्यों जाएगे, कहां से, कहां, बरुसा करिए राम नाम पर, बरुसा करिए, प्रवु के, तो बाप, हनुमान जी वहां बैठ कर राम चंद्र के गुं सुनाने लगे, यहां राम चंद्र शब्द उठाया, जानकी जी कहती है, चंद्र हास, तलवार को फाफा मारते, मा तलवार नो अश्रही न लेवाए, राम चंद्र नो अश्रही लेवाए, राम चंद्र गुं बरने ला, सुनते ही सीता करें, और बाप, मैंने बहुत बार कहा है, यह सुत्र की याद दिला हूँ, इवान भाय बैन खाज, शमस्या जीवन में आएगी, यह जीवन है, रेलवे लाइन नहीं की ट्रैक पर जाए, जीवन गंगा की धारा है, कई मोड़ों से गुजर है, लेकिन पवित्रता कम नहीं होनी चाहिए, यह गंग धारा है, लेकिन, लेकिन, इस प्रसंद को ठीक से देखें, कि रावन एक सबसे बड़ी समस्या की जगत के लिए, जानकी के लिए भी, यह समस्या अशोक वाटिका में आई, इस से पहले हनुमान रूपी समाधान और डेड़ी आ चुका था, हमारे और आपके जीवन में समस्या आती है, इस से पहले समाधान प्रभू बेचता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा देर ये रखना पड़ता है, समाधान कुद कर आएगा, और बुख भाग जाएंगे, सुनता ही सीदा करे दूख भाग जब समस्या आती है, तो इधर उधर डाढ़ियों में हाथ डालते है, ये मेरा काम कर दे, ये मेरा काम कर दे, ये मेरा समस्या आये ना, तब जानकी की तरह उपर देखना, समाधान उपर से आएगा, श्री हनवान जी महाज राम चंद्र की कथा सुनाने लगे, मेरी मा के दुख भाग दुख की क्या भी साथ की कथा के सामने व्यथा खड़ी रहे, भागे, नश्ट नहीं हुए, भागे, वापस आ सकते हैं, अज एक भागे में एक चिथी है, आज तो मैं प्रस्म का उत्तर नहीं देपाई, एक भागे की चिथी है, कि बापू, मेरी समझ में नहीं आठा, कि इतनी सुन्दर कथा चलती है, इतनी तात्विक सात्विक चर्चा चल रही है, आप बहुत आन हो रहा है, लेकिन आखिर मे नहीं तो बोजन है, खाएन पर जुटा पर जवन, चल ले बोजन, यह नहीं हम है कथा का हाँ, सिता और हनुमान का समवाद कथा है, कथा की आखर में, सुनहूं मातो मही, बोजनत चल ले, मैंने भूख लागी जले मावा कथा पूरी कर, वह यह आवे करूं, यह तो रावा कथा हांबली में भूख यह जोई है, जिसको गता सुनकर भूख न लगए, इसने कथा ठीक से सुनी नी, अथा तो बरन्म जिग्यासा, अथा तो भक्त जिग्यासा, अथा तो धर्म जिग्यासा, यह भूख लग नी जाए है, यह बाई में आलोटना के रूप मेलें, बिस कथा तो भूख सरचालती है, यह को आगे तो भूख लाग बीजुए, भूख होन जाए है, बदाम नी बरफी, मारतो यादश कर वानूँने, मारत काई दिग्यास, रेटनास कर वानूँने, जावन की के दूख भागने लगे, रितनी संदर कथा सुन रहिए मा जान की कता से बढ़िया कोई समाधान नहीं जिविनका सबसे सिरिष्ट मेरे अनुबो में कता मैंने जो समाधान पाया है कता से पाया दुछ भागे जान की से नहीं रहा गया जिसके बहुत सुन दर वचनम सुनते है न तो मानव स्वभाव है उसको देखने की इच्छा होती है कि कौन बोल रहा है ये कौन इसलिए कथा सुन्दर चल रही थी जानकी ने स्वेव विक्षेप कर दिया विक्षेप नहीं ये लालसा थी कि इतना सुन्दर गायक इतना सुन्दर बोलने वाला ये कौन है ये चुप चुप ये छुपा हुआ क्यों बोलता है तो जानकी ने कहा इतनी सुन्दर कथा श्रवनामृत कथा कानों को अमृत गोल रही है ऐसी कथा सुनाने वाला तू है कौन प्रगट हो जाओ और जैसे प्रगट होनेगी बात कही शुरी हनवान जी तुरंत जानकी के सामने कुद पढ़े मौका देखो प्रगट होनेगा जाँ जाँ प्रगट नो थाओ याँ प्याहां दोका काढ़वा सुन्दर कथा करते हो तो भी सामने से निमंत्रन मिले तब पहुँचना चाहिए कोई कह प्रगटो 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 हनमान जी प्रगटे वही रूप में हां साब बंदर को देखकर जानकी मुख फेर गई ओ यह फिर मायावी रावन के कुछ कर्तुत लगती है जो मेरे पांस स्वरन मुख लेकर आया था जो मेरे पांस स्वरन में एक सन्यास ही बनकर आया था वह आदमी फिर एक बंदर के रूप में किसी को बेज रहा जाम की नमख फेर गई एक अच्छा कथा गायत तुमारे दुख भगा दे तुम कहो तब प्रगट हो जाएं तुम कहो कि पधराम नहीं करो और तब तुमारे घर आये और वो जब आये तब तुम पूरा घर मुख फेर लो पर तो यह तो बड़ा अपमान है लेकिन हनवान जी ने इसको अपमान नहीं समझा हनवान जी ने कहा मा तुने मुख फेर लिया अच्छा किया क्योंकि कथाकार की कथा ही सुनने जैसी है उसका मुख देखने जैसा नहीं मेरी व्यास पिट ने सुत्र बनाया है वक्तव्य को पकड़ो वक्ता को नहीं कहा क्या गया उसको सुन मुझे देखने में तु देखो जो तु डर गई कैसे तो महामली लेवाई गरे नो बोलावाई दख्रीना मौगा पड़े सस्ता सादू तो गरना मौगा पड़े पाप अनुवान जी अच्छा निड़ने करते हैं कि कथा ही सुन में युग्य है कथा कोर का चेहरा देखने की जरूरत नहीं मातूने ठीक मुझ फेर लिया अब जानकी जी को लगा कि मैंने उसको प्रगट हो ऐसा कहा और प्रगट होँआ तो कथा रुख गए कथा ही तो मेरे दुख को भगा रही थी तो अब कथा कैसे फिर शुरू करवा दे एक तो बुलाया आया और फिर मुझ फेली अब उसको कहे तो वो कथा कहेगा नहीं कि फिर हम किसे कथा कहलवाती है नू तो फेर लिया तो अब कैसे कथा फिर से शुरू करवाए इसलिए जानकी ने योजना बनाई कि अनुवान जी ने कहा कि तो कौन है और अनुवान जी परीचई देते है अनुवान जी जहां जहां मानस में परीचई देते हैं बहुत प्यारा है सादू का परीचई अद्भूत होता है बरत के सामने जब परीचई देता है या अद्मा के सामने जो अपना परीचई देता है रागव के सामने किसके इंधा के तरेटी में जब परीचई बड़ा अद्भोत परी चाहिए देते है मैं राम का दूख हूँ और जानकी के मन का वहम तोड़ दिया क्योंकि सीता को हुआ कि ये कोई मायावी राक्षस बंदर के रुप में आया हो इसलिए कह दिया मा तू जानकी तू मेरी मा है ताकि दूसरे सोच निकल जाए अतिसय राम दूत में मा तू जानकी सिता भरोसा न करे तो इसलिए अनुवान जी सो गंद लेते सत्यसपत करुना निधा राम की कसम में राम का दूत हूँ रगुवीर की कसम में राम का दूत हूँ राम रगुवीर रगुनात कोई शब्द नहीं करुणा निधान शब्द का उप्यों के मुझे करुणा निधान की ये ये नाम क्यों वहां बोला क्योंकि इस नाम में जादू था ऐद्ध्या में राम को कौसल्या रागव कहती थी महराज दशर्द जी राम को राम कहते थे कोई कुछ कहते थे कोई कुमार कहते थे कोई कुछ क्योंकि एक ही व्यक्ति सब के प्रिय होती है तो उसके लिए सब के संबोधन कोई कुछ कहे कोई कुछ कहे लेकिन जान की तो नारी स्वरूपा है और वो राम को राम नहीं कहती, रागव नहीं कहती जब से पुश्पवाटिका में देखा तब से उसने एक अपना संबोधन पैदा किया राम के लिए करुणा निधान सुजान सील सनेग जान एजानकी का बहुत अंगत संबोधन है राम के लिए जिसे हर एक प्रेमा धंपती में हर एक प्रेमी नारी को अपने पती के लिए यrole अंगत संबोधन होता ये बंब ये बंब लाम आप होने बहुए बंब भम्रा जानकी का जनक सुता जग जन निजानकी अतिशा ये प्रीग करूना अनिता ये अंगत संबोधन है गनुमान जी ने सोचा कि राम और जानकी के बीच में जो संबोधन है उसी की सौगन दूत उम्मा को यकीन हो जाएगा कि निश्चित राम का कोई निकट का आदमी आया होगा कि कभी राम ने कह दिया होगा कि जानकी मुझे जब पुकारती है तब करूना निधान कहती है तो उसको भरोसा हो जाएगी राम दूत मैं मातू तो मर्यादा के खातर पहले के जमाने में भी अपने पती का नाम नहीं लेते थे आज भी आज तो ठीक है लेकिन बीच में भी नाम नहीं लेते थे तो मर्यादा के लिए एक उपनाम बता देते हैं उसका ये दोनों के बीच में ही नाम होता है कर नहां देन प्रति के गुटूटू बत अब अब टूठ का अब टूठ जते ना बारेक में के लग गुटूटू जो आवे पहली बार वहन कुवरायो अदिश्यामे में पैली बार वैन कुवराया तो फिर 15 दीन की कजा थी श्याम को कजा रहे कुरा दिन प्याता तो जा पदरामने में कही जाओ तेक जग गया तो इबन ने पुकार किया तरु एम ने तो कनू ने नो दिक्रोशे कनू नो बान्यों होसे आपने तो पहली बारा अजू लिकले न आपने अद़ ने आद निया इटने ले खनो पनू क्या सो इमना यह के बा वागेडंका निजान वहन के दार अब मधुरेण समाधेश्टा बब मिठी मधुरेण वागेडंका निजान वहन के दार अउत्रो भाई पुरविय उत्रो तनुग भला मोरी रामा भला मोरी रामा तेरा दून प्यारा युद्न तेरा दून प्यारा भला मोरी रामा तो कमू तो यही निकले हो सत्य सपत करुणा अनुवान जी ने का मा मैं करुणा अनुद्धान की कसम खा कर कहता हूं मैं राम का दूत हूं मैं रावण का दूत नहीं हूं यकीन कर मा को भरोसा हो गया लेकिन कथा मा ने रोक दी उसका गाटा उसको पिड़ा दे रहा था इसलिए फिर कथा शुरू करवानी थी ताकि व्यथा हट जाएं तो जानकी नहीं युक्ती की कि भाई ठीक है तू राम का दूत है सब ठीक है लेकिन पहले ये तो बता कि नरबानर ही संग कहूं कैसे वानर और नर का संग कैसे तू वानर मेरा रागव नरोत्तम नर इसमें संग कैसे हुआ अब यस प्रश्मक के जवाब में हनुमान जी को फरज़ात कथा सुनानी पड़ती है कि राम ऐसे आये किस किंदा आये मैं मिलने गया पिर ये पूरी कथा तो कथा फिर से शुरू करवाने की एक सुंदर विरेक पूत युक्तिया जानकी ने निकाली कही कथा देखो पूंक संगती ओगी जो कथा तूटी थी पिर संगती हो गए फिर सालस्नलाप अगाई कथा भाई संगती जैए से ुश्री हनवान जी मा से बातिशीत करते हैं राम का सबसंदेश देते हैं और फिर जानकी जी हनवान जी को आशिर वाद देते आज तेम एक आज तुम्हें आत जुम्हें इशारे में उतारे से निखला तो मैंने कहा कि किरन बह्य म्तुम्ह.. आरति करवने खिरीतले ने डुरुच एपना जाजक्त . इटलेव पजीमे पुदू इतले पुछी सम्झाई क्योंके राम जुनम नी वात करें से पुना जी तो राम जुनम काया जे काय था यू अधि आतो बदाम नी बर्पी तुवेर रिंगन नुशाथ पापड याने पापड जे के अवाई थे खाजो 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 तो तो घरर रामा ना- पिक पर दो हुए! आए बना आए घर आमा रामा ताभर आम जाए पतिक talks about the रामा रामा राम सीता राम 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 हरे रामा रामा राम सीता राम राम हरे रामा रामा राम सीता राम राम कर दो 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 कर अरे रामा रामा राम सीता राम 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 आरे राम आराम आराम सीता राम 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 आरे राम आराम आराम सीता राम राम कि इस अत्रका दिन हरी मूह लिक्षाइगौ कि मिताइगों युदु भी है अली मुला अली मुला अली मुला हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल हरी बोल, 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 हरी बोल हरे राम आ राम आ राम सीता राम राम हरे राम आ राम आ राम सीता राम राम हरे राम आ राम आ राम आ राम सीता राम राम Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Hare, Hare Hare Hare, Hare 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 पवनतने संकते हरेन नंगले मूनतने राम लखन सीता सहीत हिर्दये बस हो सुरह भूलिये अनवांजे माराजे ग्रीये बाप आज की कथा विराम ले रही हैं कल सुबह साड़े नौ बोजे फिर भगवत चर्चा करेंगे बाव से राम भगवान प्रीये हो पाल कृष्ण बगवान प्रीये सद गुरू बगवान प्रीये प्रीये बावन प्रीये रही बावन प्रीये बावन प्रीये प्रीये बावन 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 जन्यकिन है अग्या कुण्छ मतागा वदर कान शुंद का रेल भाता हुब हुआ यान्य मतर्थ मुळ्टित स्युटी एयर किव्या कुछ्या Kान शुंद का रिञ्या क्लीन शियं मतमा उठाव पलो रहते मनारतन को जह राइगा हुआ, बिदो खानास का मुख्या हुआ, नामापर्प आछाउ, प्यारतने शूद कुछा हुआ। जिन्टी करी दो समय क्याूदित कर्का मीशो about हैं जिन्टी कर्का मीूओत से कौरी फिन्टी कर्का कर दिना लगार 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 कर दो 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 पुआया दीजितारे जीजिता जेगदा किता हुआ झाल पुच्छ bolt राभ झाल झेखी कर्पाकि पाकि प्राभ टॅ bluffुषिर alluded कि लट्मेजिता जेखी ज़नाचिक दwingा झाल झाल बात टेखी जा किता हुआ भर वो दोरे पेला ज। कैंने अरफ जुड़ी लुड़ुड़्य भी लुड़ी का घर शुड़ुड़। चल्बासता करिए लगसे सुब केले के लगसे लोगन गुिष लगसे सुब कर्दर शींता कैले करो लुझ कर्दें आजिशे सुब कर्देत गिशाथ रहं आग Mackेकिसि अगखाथ शींता काथा चानिस्ट रहं जाट शाट जाब शौटीं इसने ल esa चानिसदोASE प्रिणीं प्रतिर्टित मुझे प्रेविख करें आयमारी नावर्प्रके व्रतुम्र्ण थे गरू निहान देन आड़ी दिक्याय निजाते सुटान्गाने अदेड़ कुछाइब तरिध्ता एंसे हिं मेगारी, आड़ीज ती अर्य॥ी तावरी, ऌर्य॥ी छिम्टि पंदेदे double आड़ी दिन antisे रंकोत क्योत्षिंड़ी, ज्क्ता एंसे आट एंसे हिं लु लु उप्टाने कोश वेसं पुनिवाने का रधने का रिवारी लुट आधने का रिवारी लुट सर दोका की अियुट लुटी लुटी आपदन संदा नहीं सेंगर मुदिन आड़ी यारी यारी में वरह पान सबस्क्राइन चाहिक नियुद्फ कर देती आती आती है। है कर दो थे जटियुद्फ कर देती आती है। मिशान धक्राइए कर दो कर दो के साथ रहिती है। प्रिखिए के लिगा तुह प्रिखिना में लुझा, लोग दुना, लुटिया लुटिटी जाहिँ फिपान३। लुटिए के लुटिए आखे लुटिए। रखेल, बातुड मेवाइ Meinung जुग जुग भर्पिस कम द GOOD sailing पीन की जाल आतुड मेवाइ हरी ओम आनो बद्रा क्रतवो यंतो विश्वतो दब्दासो अपरितास बुद्विद देवानो यता सदमिद भृदे असन्न प्रायो रक्षितारो दिवे दिवे देवानाम बद्रा सुमते रूजुयतां देवानाम राती रविनो निवर्ततां देवानाम सक्यमुपसे दिमावयं देवान आयु प्रतिरंतु जीवसे तान पूर्वया निविता भूमनेवयं पगं मित्रमधितिं दक्षमस्रिदं अर्यमनं वरुनं सोममस्विनां सरस्वतिनस्वगा मयस्करतं तन्नो वातो मयोबवातु बेषज जं तन्माता पूति वी तत्पिताद्यो तद्ग्रावान सोमस्वतो मयोबवस्तदस्विनां स्रुनतं दिश्यायुवं तमीषानम जगतस्तस्तु शस्पतिं दियं जिन्वमवसे। gjूowan नंवाए वोषानो यता, वेदसामसद्भुदे, रक्षितापाईुरदद्ध श्ष्वस्ताे स्ष्छिनå हिंद्रो वृतह्त्ष्वा, स्ष्छिनकूषः वृष्वेदा स्ष्छिन שמ्ׄस्टार्ट्षो अरिस्वनेवी, स्ष्छिनों नुोहस्वगेददातु पुषदस्वा मरुत रुष्मी मातर शुबंव्यावा नो विदते शुजगमयः अग्निजिर्वा मनवस्वूर चक्षशो विश्वे नो देवा अवसा गमन्मियः बद्रम्कर्णे विश्वयाम देवा बद्रम्पष्ये माक्षविर्यजत्रा स्थिरे रंगे स्थुष्चुवां सस्तनूरे व्यशेम देवरितं यदायू शतमिन्नु शरदो गंति देवा व्यत्रा नस्चक्रा चरसंतनूनाम उत्रा सो यत्र वितनो बवंति मानो मध्यारी रिषता युरुगंतो यो शान्ति रंतरिक्षम शान्ति उत्रिविशान्ति रापश्चान्ति रोषदय शान्ति वनस्पतय शान्ति विष्वे देवा शान्ति रंवा शान्ति सर्वं शान्ति शान्ति रेव शान्ति स्थामा शान्ति रेव शान्ति स्थामा शान्ति रेव शान्ति रेवा शान्ति देवाहिंद्रव, देवाहि पूषन, देवाहि देवा, पुर्णमद, पुर्णमिद, पुर्णार, पुर्णमुदस्यते, पुर्णस्य, पुर्णमादाय, पुर्णमेवावसिष्यते, ओ, शांति, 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 शांतिरि, अलियों।